हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ancient and medieval Indian political thought जो हमारा पेपर है उसकी यूनिट टू के बारे में, जिसमें हमें मनु को पढ़ना है और इसमें हमें पढ़ना है authenticity of Manu Smriti, social laws and conception of justice. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और टेक्स्ट मैंने दोनों ही लैंग्वेज में रखा है, इंग्लिश में भी और हिंदी में भी, तो दोनों ही लैंग्वेज वाले स्टूडेंट्स को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आप यहाँ से जो है अपने नोट्स बना सकते हैं, पूरा अच्छे से वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हम मनु के बारे में, जितने भी उनके जो हमारे पेपर में जो हमें पढ़ना है मनु के बारे में, ठीक है। Manusmriti और the laws of Manu is considered to be the one of the most authoritative text in the Brahminical tradition, which lays out social and civil laws and codes of conduct which are necessary for the maintenance of dharma. Authoritative क्या होती है? बहुत ही ज़्यादा आधिकारिक, बहुत ही ज़्यादा हम बोल सकते हैं एक तरीके से रूढ़िवादी या किसी एक चीज पर कठोर उसको हम बोल सकते हैं। तो मनुस्मृति या जो लॉज ऑफ मनु है, मनु के कानून है, वो ब्राह्मणवादी परंपरा में सबसे ज्यादा अथॉरिटेटिव यानी कि आधिकारिक ग्रंथों में से एक माना जाता है और इसमें सामाजिक और नागरिक कानूनों और आचार संहिताओं के बारे में बताया गया है जो धर्म के लिए रखरखाव के लिए आवश्यक है कि किस प्रकार से सोसाइटी में जो धर्मा है, क्योंकि indian political thought में specifically ancient Indian political thought में सबसे ज्यादा मेन फोकस किस पे किया जाता था? धर्मा पे, धर्म पे, कि धर्म का कैसे पालन करना है, ठीक है। तो मनुस्मृति उनमें से एक है, एक Ancient Indian political thought का टेक्स्ट है जिससे हमें पता चलता है कि प्राचीन भारत में इस प्रकार के राजनीतिक विचार हुआ करते थे, ठीक है। It prescribe the conduct of for men and women of the four social classes और वर्णास, ब्राह्मण, ब्राह्मण, क्षत्रियास, वैश्यास एंड शूद्रास। तो ये जो है इसमें मनुस्मृति में किसके बारे में बताया जाता है? ये चार सामाजिक वर्गों के बारे में या वर्णों के बारे में बताते हैं, जिसमें है ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। और इन चारों वर्णों में की जो भी पुरुष और महिलाएं हैं उनको किस प्रकार से आचरण करना है, किस प्रकार से रहना है और उनके बीच में जो भी चीजें होती है। कंडक्ट का मतलब क्या होता है कि उनका व्यवहार कैसा होना चाहिए, कैसे उन्हें सोसाइटी में रहना है। And rules for interaction between them, और आपस में सोसाइटी में रहते हुए किस प्रकार से उन्हें एक दूसरे के साथ में रहना है, ठीक है। It lays out rules of conduct for people in the four stages of life, ashram, brahmacharya, four ashram, brahmacharya, गृहस्थाचार्य, गृहस्था गृहस्थाश्रम, वना, वनप्रस्था एंड संन्यासा। और इसके अलावा manismriti में जीवन के चार चरणों यानी कि चार आश्रमों का वर्णन किया गया है, जिसमें पहला है ब्रह्मचर्य, फिर है गृहस्थाश्रम, फिर है वानप्रस्थ और चौथा है संन्यास, ठीक है। और इसमें लोगों के नियम बताए हैं आचरण के कि इन चारों स्टेज में लोगों को कैसे रहना है, ठीक है, उसके बारे में नियम बताए गए हैं। It also prescribes rules and obligations for the king, rajdharma. इसमें जो है राजा के क्या-क्या धर्म है, राजधर्म क्या है, राजा के क्या-क्या कर्तव्य हैं, क्या-क्या नियमों को उन्हें फॉलो करना है, इसके बारे में भी बताया गया है। And laws related to civil matters like business and contract. इसके साथ-साथ इसमें राजधर्म के बारे में तो बताया ही गया है, साथ-साथ में व्यवसाय और जो और भी बाकी की चीजें हैं, राजा को कौन-कौन सी चीजें करनी है उसके बारे में भी बताया गया है। The purpose of this rigid social rules and boundaries is to preserve dharma, the social order marked by hierarchical varna system where the Brahman enjoys most social privileges and Shudra the least. इसके, इसके अलावा इसमें ये जो manismriti है इसमें कठोर सामाजिक नियमों और सीमाओं का, अ, वर्णन किया गया है, जिससे क्यों किया गया है, धर्म के संरक्षण के लिए। और ये जो सिस्टम है ये पदानुक्रमित है, यानी कि हायरार्की है, जिसमें जहाँ पर ब्राह्मण को सबसे अधिक सामाजिक विशेषाधिकार प्राप्त है और शूद्रों को सबसे कम, यानी कि ब्राह्मण जो है वो सबसे अच्छी वाली पोजीशन पे हैं, किसमें, manismriti में, और जो शूद्र हैं वो सबसे नीचे वाले प-, पायदान पे हैं और उनकी कंडीशन जो है बहुत ही खराब है। उस, इसका मतलब ये है कि जो ब्राह्मण हैं समाज में उनको सबको सबसे जो है रिस्पेक्ट मिलती है, उसकी जो कास्ट है वो रिस्पेक्टफुल है और उसका जो काम है वो भी रिस्पेक्टफुल है, और जो शूद्राज हैं उनकी कास्ट को भी रिस्पेक्ट नहीं किया जाता है और उनके काम को भी रिस्पेक्ट नहीं किया जाता है, और ना ही उन्हें एज ए ह्यूमन बीइंग उनको क्या किया जाता है, ट्रीट किया जाता है, रिस्पेक्ट किया जाता है, ठीक है। काम और बाकी सब चीजों को भी अगर हम छोड़ दें तो एज ए ह्यूमन बीइंग आज के टाइम में जो कंसेप्ट, अ, जो प्रचलित है वो क्या है, एज ए ह्यूमन बीइंग सबको जो है इक्वल रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए और सबके काम को इक्वल रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए, ठीक है। लेकिन manismriti में ये सारी चीजें नहीं है, सिर्फ और सिर्फ विशेषाधिकार प्रिविलेजेस किसको हैं, ब्राह्मण्स को हैं, शूद्राज को नहीं है, ठीक है। The proper sphere of activity for the Brahmin is study of the Vedas and begging, for Kshatriyas is statecraft, for Vaishya is, is trade and money lending, and for Shudra is to serve the above three.
तो ब्राह्मण की जो गतिविधि बताई गई है, जो काम बताए गए हैं, उसमें क्या है, उनको वेदों का वेदों का अध्ययन करना है और वेदों का अध्ययन के साथ साथ उनको, उनका जो काम है, उनका जीवन यापन कैसे होगा, बैगिंग से, भीख मांग करके, ठीक है। यानी कि उन्हें दान दक्षिणा दी जाएगी किसके द्वारा, राजा के द्वारा और बाकी के जो क्षेत्रीय वगैरह हैं उनके द्वारा, ठीक है। और जो क्षत्रियाज का काम है वो है राजकाज का, का काम, राज काम के जो भी राजा के नीचे जो एडमिनिस्ट्रेटिव काम है वो कौन देखते हैं, क्षत्रियाज देखते हैं, या फिर जो आर्मी वगैरह में होते हैं वो कौन होते हैं, क्षत्रियाज होते हैं, ठीक है। और वैश्याज का क्या काम है, वो व्यापार देखेंगे और मनी लेंडिंग मतलब कि किसी को पैसे वैसे ब्याज पे देने हैं या किसी को मनी लेंडिंग स्पेसिफिकली ये सारे काज काम काज कौन देखेंगे, वो वेश्या देखेंगे, ठीक है। और शूद्राज का क्या काम है, ये जो तीनों की कास्ट है इनकी सेवा करने का काम शूद्राज को दिया गया है। और सेवा में कैसी चीजें आती हैं, सब तरीके के उनके काम करना, उनके घरों में काम करना, उनके घरों में साफ सफाई का काम करना, उनके जो लेटरिन साफ करना, उनके वहाँ पर जो पशुओं को देखना, ठीक है, उनके जो भी उनकी सुख सुविधाओं की जो भी वस्तुएँ हैं, सारे के सारे कामकाज का जो काम है, जो बेसिकली जो सबसे गंदे वाले काम है वो शूद्राज को दिए हैं, ठीक है। The Shudras are not entitled to an education, और शूद्राज को जो है शिक्षा का भी अधिकार नहीं दिया गया है, किसमें, मनुस्मृति में। All four varnas enjoy complete control over the women of their social category. चारों के चारों जो वर्ण हैं उसमें सबसे ज्यादा खराब स्थिति किसी किस अगर है तो वो किसकी है, महिलाओं की, क्योंकि चारों की चारों कास्ट में महिलाओं पर पुरुषों का अधिकार दिया गया है, पुरुषों को उनके जीवन से संबंधित सभी निर्णय लेने का, और उनकी कंडीशंस, महिलाओं की कंडीशन जो है शूद्रा से भी खराब है। क्यों? क्योंकि विद इन शूद्रा कास्ट में भी विमेन्स को जो है मेन के इक्वली ट्रीट नहीं किया जाता है, उनको उनसे जो है इंफीरियर समझा जाता है और मेन को सुपीरियर समझा जाता है। उन्हें किसी भी तरीके की कोई भी डिसीजन लेने की आज़ादी नहीं है, कोई भी, यानी कि सबसे ज्यादा सारी की सारी पावर्स कहाँ पे है, चारों की चारों कास्ट में वो मेन में है। यानी कि मनुस्मृति में सीधे सीधे पूरा का पूरा पेट्रियार्की को फॉलो किया जाता है, पितृसत्ता में को फॉलो किया जा रहा है, जहाँ पर सब चीजों का स्वामी कौन है, पुरुष है। यानी कि जो मनुस्मृति की में जो लिखा जो समाज है वो पुरुष प्रधान समाज है, महिलाओं को किसी भी प्रकार के कोई अधिकार नहीं दिए गए हैं। All the Thus the laws of Manu do not contain a distinction between secular and religious laws. तो मनु जो है, मनु, इस प्रकार मनु के जो कानून है वो धर्मनिरपेक्ष और धार्मिक कानूनों के बीच में कोई अंतर नहीं करते हैं। It is the social law which dominates the political as well as the personal sphere. या यह जो है एक सामाजिक कानून है जो राजनीति और व्यक्तिगत क्षेत्र दोनों में काम करते हैं, यानी कि ये रिलीजियस लॉज नहीं है। मनुस्मृति में ये जो लिखे गए हैं वो रिलीजियस लॉ नहीं है, वो क्या है, सोशल लॉज है, ठीक है, क्योंकि कोई भी डिफरेंस नहीं किया गया है रिलीजियस लॉज में और सोशल लॉज में। इसका मतलब ये है कि सोशल लॉज भी वही हैं और रिलीजियस लॉज भी वही हैं, ठीक है, दोनों एक है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। और ये और इसमें कोई भी किसी प्रकार का जो है सोशल लॉज ही जो इसके साथ साथ सामाजिक कानूनों में और जो राजनीतिक कानून है उनमें भी किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं है। <coughs> यानी कि यही तो सामाजिक नियम है और यही राज, राजनीतिक नियम है। इसका कारण क्या है, राजनीति को सामाजिक जीवन से अलग नहीं किया गया है और ना ही धर्म को सामाजिक और राजनीतिक जीवन से अलग किया गया है। यानी कि ये सारी चीजें जो कंबाइंड है, जैसे आज के टाइम में पॉलिटिक्स और रिलीजन को अलग रखा गया है, ठीक है ना। पॉलिटिक्स स्टेट के जो है अलग काम बता दिए गए हैं और जो रिलीजन है वो क्या है, पर्सनल अफेयर है ह्यूमन बींग्स का, स्टेट उसमें कोई भी इंटरफेरेंस नहीं करेगा, ठीक है ना। तो इस प्रकार का जो डिस्ट्रैक्शन है वो हमें कहाँ नहीं दिखाई देता, मनुस्मृति में नहीं दिखाई देता है, ठीक है। Even the kingly functions are aimed towards preservation of the social order. इसके साथ साथ जो राजसी कार्य हैं उनका उद्देश्य भी क्या है, यानी कि जो राजा के कार्य हैं उनका का उनका जो उद्देश्य है, उनका जो ऑब्जेक्टिव है, जो एम है, वो क्या है, सोशल ऑर्डर को बनाए रखना है, सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखना है, ठीक है। अब इंग्लिश में इसका आगे दिया हुआ है कि जो इतिहासकार है मनु को एक ऐतिहासिक व्यक्ति नहीं मानते हैं, बल्कि जिसे हम मनु के नियमों के रूप में जानते हैं वह कई ब्राह्मण व्यक्तियों की करतूत है, जिसे उत्तरी भारत में आम युग की शुरुआती शताब्दियों में संकल संकलित किया गया है। यानी कि क्या बोलते हैं, historians do not consider Manu to be one historical person, rather what we know as the laws of Manu is handiwork of several Brahmin individuals which was compiled in early centuries of the common era in northern India. यानी जिसको, यानी कि मनु जो है कि ऑथेंटिसिटी के बारे में यहाँ पे बात हो रही है कि बहुत सारे हिस्टोरियंस क्या बोलते हैं कि मनुस्मृति जो है वो किसके द्वारा लिखी गई है? ब्राह्मण्स के द्वारा लिखी गई है। और क्यों लिखी गई है आप खुद देखिए। manismriti में सबसे ऊपर में कौन है? ब्राह्मण्स है। किसके सबसे ज्यादा प्रिविलेजेस किसके पास है? ब्राह्मण्स के पास है। और उनको कोई इतना ज्यादा काम भी नहीं दिया गया, कोई कठोर काम ही नहीं करते हैं वो, खाली पढ़ाई का काम करते हैं। और सोचो कि नीचे की कास्ट के लिए पढ़ने के लिए भी मना कर दिया कि उनको, क्यों? क्योंकि उन्हें पता था अगर पढ़ेंगे लिखेंगे तो फिर वो और आ-, आगे बढ़ सकेंगे ना, बाकी के जो काम है उनमें हिस्सा लेंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव काम में जॉब ढूंढेंगे, तो उनको रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया है। तो सीधा सीधा जो है manismriti में ब्राह्मण्स को जो है ज्यादा प्रभ-, अ, जो विशेषाधिकार दिए जाने की वजह से ये ऐसा प्रतीत होता है। और ऐसे बहुत सारे हिस्टोरियंस मानते हैं कि ये किसी ब्राह्मण्स के द्वारा लिखी गई है ये किताबें। क्यों? क्योंकि ज्यादातर उन्हीं के प्रिविलेजेस की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है। और इसमें क्या है, Manu appears to बा to be a mythological figure in Brahminical tradition and later in the Hindu religion who has often been called the first human being. जो मनु है वो ब्राह्मणवादी परंपरा और बाद में जो हिंदू धर्म में एक पौराणिक व्यक्ति के प्रतीत होते हैं, जिसे अक्सर पहला व्यक्ति या पहला मानव कहा जाता है। यानी कि हिंदू मैथोलॉजी के हिसाब से फर्स्ट, अ, जो किंग होते हैं वो कौन है? मनु है। और मनु को किसने भेजा है? ब्रह्मा जी ने भेजा है कि यहाँ पर पूरी दुनिया में जब हिंदू मैथोलॉजी के हिसाब से, हिंदू पौराणिक कथाओं के हिसाब से मनु को ब्रह्मा जी ने भेजा और लोगों ने ब्रह्मा जी से ये रिक्वेस्ट किया कि, अ, धरती पर जो है बहुत ज्यादा अव्यवस्था फैली हुई है, अनार्की फैली हुई है, तो किसी एक ऐसे राजा को भेजिए जो कि यहाँ पर व्यवस्था स्थापित कर सके। क्योंकि हिंदू पौराणिक कथाओं के हिसाब से जो पूरी सृष्टि का जो सर्जन किया है वो किसने किया है? ब्रह्मा जी ने किया है, ठीक है। तो उसके हिसाब से वो यहीं पर, यहाँ पर ये सारी चीजें किसमें आती हैं? Authenticity of Manu smriti के अंदर आप लोग डाल सकते हो, ठीक है। द 2694, एक मिनट रुकिए, Sons divided in 12 chapters of Manusmriti talk about a range of issues: caste restrictions, dietary restrictions, restrictions on women, uh, rites of marriage, death and sacrificial, uh, ceremonies, uh, purification rituals, penalties for breaking these rules and rules of polity to be followed by kings. तो इस manismriti में बेसिकली manismriti को 12 अध्यायों में विभाजित किया गया है, जिसमें छब्बीस सौ श्लोक है और ये जो अध्याय हैं और जो श्लोक है कई सारे मुद्दों पर इसके इनमें लिखा गया है, जैसे कि जाति प्रबंध पर, आहार प्रतिबंध पर, महिलाओं पर प्रतिबंध, विवाह के संस्कार की कैसे शादी वादियाँ होनी है उनके बारे में, मृत्यु पर, बलिदान समारोह पे कि अगर किसी की डेथ हो जाती है तो उसको कैसे वो करना है, कौन कौन से रिचुअल्स को फॉलो करना है, फिर जो शुद्धिकरण अनुष्ठान है, ठीक है, और इन नियमों इसके साथ साथ अगर कोई इन नियमों को तोड़ता है तो उसके लिए दंड और राज दंड किस प्रकार से देना है, साथ ही साथ राज्य व्यवस्था के नियमों का पालन किया, इसमें बताया गया है कि किस प्रकार से जो है पॉलिटी के क्या क्या नियम हैं फॉर द किंग, मतलब राजा जो है जो अपने शासन व्यवस्था को व्यवस्थित करेगा वो कैसे करनी है, इसके भी नियमों के बारे में इसमें लिखा गया है। ठीक है, तो इसमें कितने छब्बीस सौ चौरानवे जो हैं क्या है, श्लोक है। The social laws of Manu offer us a glimpse into how the powerful section of early India, the Brahmins who composed the work, desired the society to be. यानी कि हमें manismriti को पढ़ने से ये पता चलता है कि किस प्रकार से प्रारंभिक भारत में शक्तिशाली वर्ग ब्राह्मण जिन्होंने manismriti की रचना की है और वो किस प्रकार इस समाज को देखना चाहते थे, यानी कि उनके हिसाब से उन्होंने इस सोसाइटी को क्या किया, ऑर्गेनाइज किया। A study of Manu social laws will also provide a glimpse of how society was sought to be organized because the, because the ideas contained in the book were not entirely new but culmination of Brahminical tradition of social thought which traced itself to the Vedas. Manu के सामाजिक अध्ययन, कानूनों के अध्ययन से यह भी पता चलता है कि समाज को किस प्रकार से संगठित करने की कोशिश की गई थी, क्योंकि जो भी इस किताब में लिखा गया है, जो भी विचार इसमें लिखे गए हैं वो नए नहीं थे, क्योंकि इस प्रकार के सामाजिक विचार जो कि एक ब्राह्मणवादी परंपरा के अंतर्गत आते हैं और इसी प्रकार के सेम प्रकार के जो विचार हैं वो वेदों में भी दिखाई देते हैं। ठीक है, तो बेसिकली manismriti जो है वो वेदों की ही इंटरप्रिटेशन पे आधारित है और जिसमें जो है और ज्यादा बढ़ा चढ़ा करके उसको चीजों को जो है जो है एक तरीके से उसको लिखा गया है ब्राह्मण्स के फेवर में। ठीक है, ब्राह्मण्स को यहाँ पर ज्यादा क्या दी गई है, महत्ता दी गई है, उनको ज्यादा विशेषाधिकार दिए गए हैं।
Such detailed and elaborate rules of social control were made to avoid uh, chaos or what Vedic text have called Matsya Nyaya. तो जो ये जो मनुष्य manismriti में जो भी ये सामाजिक नियंत्रण के जो भी व्यापक और विस्तृत नियम बनाए गए हैं, वो क्यों बनाए गए हैं? वो अराजकता को खत्म करने के लिए, अराजकता से बचने के लिए बनाए गए थे, या जिसे वैदिक ग्रंथों में मत्स्य न्याय कहा जाता है। मत्स्य न्याय का मतलब क्या हुआ यहाँ पे, या फिर अराजकता का मतलब, अराजकता से बचने का मतलब क्या हुआ? अकॉर्डिंग टू manismriti, ब्रह्मा जी ने पूरा जो है, according to Hindu mythology, Brahma ji ने पूरे वर्ल्ड को बनाया, पूरी दुनिया का सर्जन किया, ठीक है। और कैसे किया कि कोई व्यक्ति उनके नाक से निकला, कोई कान से निकला, और जिस हिसाब से वो जिस अंग से निकले उसी हिसाब से उनकी पद हो गया। यानी कि ब्राह्मण जो है उनके सबसे ऊपरी अंग से, सबसे जो साफ अंग है वहां से निकले, जिसकी वजह से उनका, उनको क्या है, सबसे ऊंचा स्थान मिला, ठीक है, समाज में, सोसाइटी में। और इसी के लिए उन्होंने क्या बोला है, वो ये बोल रहे हैं कि जब सृष्टि का सर्जन हो गया, यहाँ पे सारे व्यक्ति आ गए, ब्रह्मा जी ने भेज दिया, तो इन लोगों में जो है एक कोई भी ऑर्डर नहीं था, सोशल ऑर्डर नहीं था। सोसाइटी तो स्टेब्लिश हो गई, लेकिन किसी भी प्रकार का ऑर्डर नहीं था। या ऑर्डर का मतलब होना कि व्यवस्थित नहीं था, कोई भी किसी को मार देता था, कोई भी कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं थे। मत्स्य नाना का मतलब होता है बड़ी मछली छोटी मछली को खा जाती थी, जो पावरफुल था वो छोटे लोगों का जो है जीवन को नष्ट कर देता था, उनकी संपत्ति को हड़प लेता था, उनके जो भी रिसोर्सेज थे उन पे कब्जा कर लेता था और उनको जो है मार दिया जाता था। तो इस प्रकार का वहां पर जो है सिस्टम जो है स्टेब्लिश था। फिर लोगों ने ही मनु सॉरी ब्रह्मा जी से रिक्वेस्ट किया कि इस अराजकता को खत्म करने के लिए, सोसाइटी में ऑर्डर लाने के लिए, समाज को व्यवस्थित करने के लिए किसी एक ऐसे इंसान को भेजिए या किसी एक ऐसी उसको भेजिए जो इसको व्यवस्थित कर सके। तो ब्रह्मा जी ने फिर मनु को भेजा। तो मनु जो है पहला राजा या पहला व्यक्ति आ, कहा जाता है जिसने पूरे का पूरा जो है व्यवस्थित किया, ठीक है, पूरे। और ब्रह्मा जी ने सारे के सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस बताए कि किस प्रकार से ये समाज को जो है व्यवस्थित किया जाएगा और किस प्रकार से जो है राजा उसको व्यवस्थित करेगा, और राजा जो है वो भगवान का भेजा हुआ ही रूप है, इसीलिए जो भी व्यक्ति इस समाज में रहते हैं, सोसाइटी में रहते हैं, उन्हें जो मनु के सारी की सारी बातें माननी पड़ेंगी, ठीक है ना। और वो बातें क्यों थी कि, और जो उन्होंने ब्रह्मा जी ने जो कानून बनाए, जैसे कि ये चार व्यवस्थाओं में बांट दिया और बोल दिया गया सब सारे वर्ण जो है अपना अपना जो उनको काम दिया गया है उनको फॉलो करेंगे, और राजा भी जो है अपना राजधर्म फॉलो करेगा, ठीक है। तो ये सारी बातें किसमें लिख दी, पूरा का पूरा लिख दी गई।
इस प्रकार मनुस्मृति जो है भारतीय समाज में सामाजिक रूप से शक्तिशाली वर्गों द्वारा अपने विशेषाधिकार की सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने और संरक्षित करने का एक प्रयास प्रतीत होती है, जो उस समय तेजी से ऐतिहासिक परिवर्तन हो रहे थे। तो जो मत्स्य नाना हमने यहाँ पे पढ़ा ना कि such detailed and elaborate rules of social control were made to avoid अच्छा यहाँ से पढ़ सकते हैं, to avoid chaos or what Vedic texts have called Matsyanana, an anarchic situation where only the law of stronger exists. Thus, Manusmriti appears to be an attempt by socially powerful sections of Indian society to retain and preserve the social order of their privilege at a time when rapid historical changes were taking place. ठीक है, आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं कि सोर्सेज ऑफ लॉ, जो मनुस्मृति में जो बातें बोली गई हैं उसका सोर्स क्या है, जो कानून उसमें बताए गए हैं तो उसका सोर्स क्या है। The Manusmriti forms part of the Smriti canon of Hindu religious corpus which refers to knowledge received from tradition. The other canon is Shruti, which refers to revealed knowledge or divine knowledge. जो मनुस्मृति है वो हिंदू धार्मिक कोष के स्मृति सिद्धांत का हिस्सा है, जो परंपरा से प्राप्त ज्ञान को संदर्भित करता है। यानी कि जो मनुस्मृति है वो सिर्फ मनुस्मृति ही नहीं, बहुत सारी और भी स्मृतिज हैं। तो मनुस्मृति भी ऐसे ही हिंदू रिलीजियस रिलीजन का एक स्मृति है जो कि उनके जो कि उनके परंपरागत जो ज्ञान है उसको दर्शाता है। ठीक है, और दूसरा जो सिद्धांत है किस चीज का, दूसरा सिद्धांत है उसको श्रुति बोलते हैं। तो श्रुति में क्या बोला गया है, श्रुति में श्रुति क्या होता है, हाँ, तो जो श्रुति है वो क्या है, उसमें जो कि डिवाइन नॉलेज है, जो रिवील्ड नॉलेज है, जो कि ज्ञान है जो भगवान के द्वारा दिया गया है, उसके बारे में श्रुति में लिखा गया है। ठीक है, और जो स्मृतिज हैं उसमें किस प्रकार का ज्ञान है, नॉलेज रिसीव्ड फ्रॉम ट्रेडिशंस, की परंपराओं से जो जो सदा से जो चली आ रहा ज्ञान है, लोग जो पीढ़ी दर पीढ़ी जो एक दूसरे को ट्रांसफर करते करते रहते हैं। ठीक है, उसमें वो स्मृतिज में बात की गई है। और श्रुतिज में सीधा का सीधा जो भग, ऐसा माना जाता है कि जो भगवान ने वो ज्ञान दिया था, जो श्रुति में लिखा हुआ है ना, वो भगवान के ही प्रवचन है। ठीक है, या फिर जिसने इसको बनाया है, इस सृष्टि को जिसने बनाया है।
The Vedas belong to Shruti group and occupy a somewhat superior position. तो इस हिसाब से जो वेद हैं वो किसके द्वारा लिखे गए हैं? वो भगवान द्वारा लिखे गए हैं और उनमें जो ज्ञान दिया गया है वो क्या है? वो एकदम से हम बोल सकते हैं कि बहुत श्रेष्ठ है। इसीलिए जो वेदों का जो स्थान है वो सबसे ऊपर है क्योंकि वो भगवान द्वारा लिखे गए हैं। भगवान इन द सेंस कि हिंदू मैथोलॉजी के हिसाब से जो इस सृष्टि का निर्माण किसने किया? ब्रह्मा जी ने। और ब्रह्मा जी ने ही इस सृष्टि को, इस समाज को कैसे व्यवस्थित करना है उन सब का ज्ञान चार वेदों में लिखा। ठीक है। The classification of religious knowledge between Shruti and Smriti ultimately indicates two sources of law, the divine and traditional. तो इस प्रकार से श्रुति और स्मृति जो है उनके बीच में जो धार्मिक ज्ञान का जो वर्गीकरण है वो कानून के दो स्रोतों को बताता है, जिसमें जो एक ज्ञान है वो भगवान द्वारा दिया गया है, यानी कि उसका वो देवीय है, और एक परंपरागत तरीकों से जो है आगे पीढ़ी पीढ़ी दर पीढ़ी जो बढ़ाया जा रहा है वो है। ठीक है। Although the reposition, uh, reposi-, repositories of traditional knowledge claim that revealed text are their source. हालाँकि जो पारंपरिक ज्ञान का जो भंडार का जो दावा है वो प्रकट होता है उसके पाठ के जो उसमें जो लिखा हुआ है उसके स्रोत से। ठीक है। Revealed text are their source. The laws of Manu claim four sources of sacred law. Manu के उसके हिसाब से, कानून के हिसाब से जो, जो स्केर्ड लॉ का मतलब है कि जो, जो पवित्र कानून है उसके चार स्रोत हैं। ठीक है न, द वेदास और the Vedas conduct of virtuous man learned in the Veda, Vedas, Veda और वेदों में पढ़े हुए सदाचारी पुरुषों का आचरण। ठीक है। Conduct of holy man and self satisfaction, जो पवित्र पुरुषों का आचरण और आत्म संतुष्टि। It also claims that all the social laws prescribed in it are in strict accordance with the Vedas. और यह भी दावा किया जाता है कि इसमें जो निर्धारित है वो सभी के सामाजिक, जो सभी हैं वो सामाजिक कानून वेदों के अनुसार है। यानी कि जो manismriti में बताया गया है, manismriti क्या बोल रही है कि जो भी उसमें लिखा गया है वो वेदों से ही लिखा गया है और वेदों ने उसको क्या किया है वो, क्योंकि वेद जो है सबसे पवित्र हैं manismriti के हिसाब से, और जो manismriti में लिखा गया है वो वेदों के हिसाब से ही लिखा गया है और वेदों के से ही वो लिया गया ज्ञान है। ठीक है।
Tracing the origin of law to the divine is a way to command obedience and to claim that the law stands above human scrutiny. तो जो अगर कानून की उत्पत्ति का पता ईश्वर से लगाना आज्ञाकारिता का आदेश देना और यह दावा करने का एक तरीका है कि कानून मानवीय जांच से ऊपर है। यानी कि इसको हम ये नहीं पता लगा सकते कि ये कानून जो ये जो सोर्सेस हैं ये कहाँ से आए हैं। इनका पता लगाने का मतलब हो गया कि कानूनी मानवीयता जांच मन, मतलब कि मनुष्य जो है इसको सिद्ध नहीं कर सकता है। Such a source also enables the dominant social sections of society to claim that they are eternally entitled to respect, wealth and political power. तो ऐसा स्रोत ऐसा स्रोत समाज के प्रमुख सामाजिक वर्गों को यह दावा करने में भी सक्षम बनाता है कि वे सम्मान, धन और राजनीतिक शक्ति के शाश्वत हकदार हैं, क्योंकि दैवीय रूप से निर्धारित कानून अपरिवर्तनीय हैं और पहले से ही सत्ता में मौजूद लोगों के आचरण पर निर्भर करते हैं। वे अपनी विशेषाधिकार प्राप्त स्थिति को मजबूत करना चाहते हैं। Because divinely obtained ordained laws are unchanging and depend on the conduct of those already in power, they seek to bolster their position, privileged position. For instance, historian K. P. Jaiswal explained that the divine origin theory of kingship was furthered by Brahmin king uh, Pashumitra Sangha, Sunga, Pushyamitra Shunga, in order to make his family's claim to the throne permanent and to describe uh, describe it the Buddhist theory of state which emphasized contract among amongst people to decide their ruler. तो एक ये जो इतिहासकार हैं के पी जायसवाल, इन्हों इनके हिसाब से राज्य सत्ता के दैवीय मूल सिद्धांत को ब्राह्मण राजा पुष्यमित्र शुंग ने सिंहासन पर अपने परिवार के दावे को स्थायी बनाने के लिए और राज्य के बौद्ध सिद्धांत को बदनाम करने के लिए आगे बढ़ाया था, जिसने अपने शासक को फैलाना, अपने शासन का फैलाव करने के लिए लोगों के बीच अनुबंध पर जोर दिया था। यानी कि इसमें ये बोल रहे हैं के पी जायसवाल, ये जो दावा कर रहे हैं, हिस्टोरियंस हैं, इन्होंने रिसर्च वगैरह की इस चीज पर और बोला कि ये जो divine theory of origin of kingship है ना, कि राजा को भगवान ने भेजा है, उसमें ये फैलाया गया जानबूझकर। एक ब्राह्मण किंग थे पुष्यमित्रा शुंग, ठीक है, पुष्यमित्रा शुंग ने ये सारी बातें जो है जबर फैला दी ताकि जो राज्य सत्ता है उसकी फैमिली को ही मिलती रहे, ठीक है। क्यों? क्योंकि बुद्धिस्ट थ्योरी के हिसाब से जो आ, जो जो ये शासन व्यवस्था है इसमें कौन रूल करेगा, वो लोगों के, वो जो राजा है वो भगवान का भेजा हुआ नहीं है, बल्कि लोगों ने अपने में से ही चुना हुआ है कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू, ठीक है, कि भाई आप ज्यादा शक्तिशाली हो। Buddhist theory of the origin of state के हिसाब से कंसेप्ट क्या है? कंसेप्ट ये है कि इस समाज को व्यवस्थित करने के लिए लोगों में अराजकता फैली हुई थी, इसीलिए उन्होंने अपने में से जो सबसे शक्तिमान था, जो सबसे ज्यादा ताकतवर था, क्योंकि व्यवस्था स्थापित करने के लिए कौन चाहिए, शक्ति, जो शक्तिशाली व्यक्ति है वो चाहिए, तो उन्होंने उस शक्तिशाली व्यक्ति को चुना, यानी कि आपस में उन्होंने ही राजा को चुना, किसी भगवान ने नहीं भेजा। और उस राजा का क्या कर्तव्य था कि वो समाज में व्यवस्था स्थापित करेगा और उसके बदले में लोग उसे चावल देंगे, चावल यानी कि उसको टैक्स देंगे, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, जो पुष्पमित्रा थे, जय, ये जो केपी जायसवाल हैं, इनके हिसाब से इन्होंने कि लोग, इन्होंने क्या है कि अपने, आ, क्योंकि जो राजशाही है, जो किंगशिप है, वो किस पे बेस्ड है, वो आ, उस आ, वंशानुक्रम पे बेस्ड है कि राजा का बेटा राजा बनेगा। लेकिन बुद्धिस्ट थ्योरी के हिसाब से राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, जो शक्तिशाली होगा, जो सर्वशक्तिशाली होगा, उसी को लोग चुन करके राजा बनाएँगे, ठीक है। लेकिन चाहे उसके हिसाब से तो इस जो पुष्पमित्रा शुंगा थे, इन्होंने अपनी फैमिली के कि उसकी फैमिली जो है उस पर ही बनी रहे, तो ये डिवाइन थ्योरी उन्होंने दे दी कि नहीं भाई, राजा को भगवान ने ही भेजा हुआ है और राजा का बेटा ही राजा बनेगा, क्योंकि उसको भगवान के ही, राजा जो है भगवान का ही रूप होता है, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो अब हम देखते हैं राजधर्मा। manismriti में the duties of the king, राजा की क्या कर्तव्य बताए गए हैं, ठीक है। Why was the king created, तो सबसे पहला क्वेश्चन ये का जो आंसर दिया जाता है manismriti में कि राजा को बनाया क्यों गया था, क्या जरूरत आन पड़ी थी राजा को बनाने की, ठीक है, यानी कि स्टेट को फॉर्म करने की जरूरत क्या आन पड़ी थी। The king was created to protect and control chaos and fear which prevailed in a society without a ruler. तो राजा, क्योंकि समाज जो है वो राजा के विहीन समाज था और जो पूरे समाज में जो है अराजकता फैली हुई थी, किसी भी प्रकार की सुरक्षा नहीं थी और कोई भी नियंत्रण नहीं था, तो समाज में व्यवस्था बनाने के लिए, अराजकता को दूर करने के लिए लोगों को सुरक्षित, सुरक्षा देने के लिए और पूरा लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए राजा को भेजा गया था, राजा को क्रिएट किया गया था, ठीक है, राजा को बनाया गया था। किसके हिसाब से? manismriti के हिसाब से, क्योंकि उस टाइम पे जो सोसाइटी थी उसमें क्योस थे, बहुत ज्यादा अराजकता फैली हुई थी, कोई भी किसी को मार देता था तो जीवन का, जीवन के लिए ही खतरा था, मनुष्य के जीवन के लिए ही खतरा था, कोई भी सुरक्षा नहीं थी। A Kshatriya was Kshatriya who has received training in Vedic tradition and has gone through all the prescribed religious practices from childhood, the initiation, Upanayana and studentship is fit to be king according to Manu. Manu के हिसाब से, मनु के अनुसार एक क्षत्रिय बच्चा जिसने वैदिक परंपरा में परीक्षण लिया हो, यानी कि जो वेदों में ज्ञान दिया गया है उसकी उसको पूरी की पूरी जानकारी है और वो बचपन से ही सारे की सारी जो धार्मिक प्रथाएँ हैं, दीक्षाएँ हैं, उपनयन, उनको क्या करता आ रहा है, उनको पढ़ता आ रहा है, उनको याद करता हुआ आ रहा है, उसे सब चीजों का ज्ञान है और अपने स्टूडेंटशिप से, मतलब कि वो अपने स्टूडेंट काल से ही, छात्र अवस्था से ही उन सब का पालन करते हुए आ रहा है, वही राजा बनने योग्य है। किसके हिसाब से? मनु के हिसाब से। A king is superior to all other living beings because he is made out of divine elements from the gods. तो उसके हिसाब से, manismriti के हिसाब से जो राजा है वो क्या है? सुपीरियर है। क्यों है सुपीरियर? क्योंकि वो देव, देवताओं के दिव्य तत्वों से बना हुआ है, यानी कि राजा के अंदर वो सारी काबिलियत हैं जो अलग-अलग देवताओं में होती हैं, ठीक है। जो मनु का जो राजा है, मनु राजा के कानूनों का पूर्ण पालन करने की मांग करता है। यह राजा ही है जो चारों वर्णों की सामाजिक व्यवस्था, धर्म की रक्षा और रक्षा करता है। इसीलिए राजा की अवज्ञा अपवित्रता के समान है और गंभीर प्रतिरोध को आमंत्रित करती है। सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने और उसकी रक्षा करने के लिए राजा द्वारा नियोजित उपकरण दंड या दंड उपलब्ध हैं, ठीक है। Manu demands total obedience to the to, to the laws of the king. It is the king who preserves and protects the social order of the order of the four varnas, the dharma. यानी कि जो राजा की बात है वो सबको माननी है। क्यों? और राजा का क्या काम है? सोशल ऑर्डर को मेंटेन करना। और सोशल ऑर्डर क्या है कि जो भी चार वर्ण वर्ण बताए हैं, जो चार वर्णों में जो समाज को बांटा है, वो अपना अपना काम जो है अच्छे तरीके से करें। यानी कि ब्राह्मण जो है पढ़ाई लिखाई का काम करें, क्षत्रिय जो है रक्षा का काम करें, और जो शूद्राज हैं।
जो क्षत्रिय के बाद कौन सा वर्ण आता है, उस वैश्य जो है वो व्यापार का काम करें और जो शूद्राज हैं वो इन तीनों वर्णों की सेवा करें। ये किसका काम है? ये राजा का काम है देखने का। अगर ये चारों वर्ण अपने काम करते रहेंगे तो व्यवस्था बनी रहेगी according to Manusmriti. Hence, disobedience of the king is akin to sacrilege and invites severest reprisal. यानी कि अगर राजा के किस उसको माना नहीं जाएगा, मनु चेतावनी देते हैं, अगर राजा की बात को नकारा जाएगा तो उसके लिए मनु ने क्या किया है, दंड का प्रावधान किया है, उसको राजा पनिशमेंट देगा। क्यों अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र the Manusmriti claims that punishment is the king itself. यानी कि अर्थशास्त्र की प्रतिध्वनि करते हुए, यानी कि अर्थशास्त्र की के ही तरीके से मनुस्मृति का दावा है कि दंड ही राजा है। यानी कि राजा अगर कोई भी फॉलो नहीं करेगा रूल्स एंड रेगुलेशंस तो राजा जो है पनिशमेंट देगा और वो पनिशमेंट ही क्या है, राजा है। ठीक है। It is punishment which watches over, which governs and which protects. ये जो है सजा ही है जो निगरानी करती है, शासन करती है और सुरक्षा करती है। यानी कि राजा शासन कर रहा है, लेकिन राजा जो शासन कर रहा है वो क्यों कर रहा है? डंडा के लिए। दंड क्यों जरूरी है? समाज में व्यवस्था बनाने के लिए। व्यवस्था किस लिए क्या है कि चारों वर्ण अपना काम सही तरीके से करते रहे, सबको प्रोटेक्शन मिले, सबको सुरक्षा मिले। ठीक है। Manu warns that danda has to be applied after due consideration in order to lead towards happiness. Manu ये चेतावनी देते हैं, ये बोलते हैं कि सुख की ओर ले जाने के लिए ही दंड का सोच समझकर प्रयोग करना चाहिए। यानी कि दंड का जो उपयोग किया जा रहा है वो इसीलिए किया जा रहा है अराजकता को दूर करने के लिए। अराजकता वाली व्यवस्था में क्या है, सभी व्यक्ति जो है समाज में रहने वाले लोग दुखी थे। दुखी क्यों थे? कि वहाँ पे किसी प्रकार की कोई सुरक्षा ही नहीं थी, ना जान की ना माल की। ठीक है, तो मनु के हिसाब से डंडा का इस्तेमाल कब किया जाना चाहिए? जब लोगों को में व्यवस्था स्थापित करने के लिए और जिससे लोगों के जीवन को और बेटर बनाया जा सके, हैप्पीनेस उनकी लाइफ में ला, ला जा सके। ठीक है ना। बेटरमेंट ऑफ द लाइफ का मतलब क्या है कि लोग और अधिक खुशहाल तरीके से रहें। ठीक है। Risk recklessly applied punishment destroys everything. उनके हिसाब से अगर लापरवाही से इस दंड को का जो सिस्टम है, डंडा सिस्टम को अगर इम्प्लाई किया जा, अप्लाई किया जाता है तो वो सब कुछ सब कुछ नष्ट कर देता है। If danda is not employed then the stronger would roast the weaker like fish on a pit. The cow crow would eat the sacrifice uh, sacrificial cake and the dog would lick the sacrificial viands and worse ownership would not remain with anyone and the lower ones would usurp the place of the higher ones. तो उनके हिसाब से अगर दंड का प्रयोग नहीं किया गया सोसाइटी में तो जो बलवान है वो कमज़ोर को खत्म कर देगा। जिस प्रकार से एक मछली जो है बलवान कमज़ोर को गड्ढे में पड़ी मछली की तरह भून डालेगा और कौवा जो है बलि का केक खाएगा और कुत्ता जो है बलि का भोजन चट चट कर जाएगा और स्वामित्व किसी के पास नहीं होगा और निचला उच्च लोगों का स्थान हड़प लेंगे। देखो कितनी गलत बात इसमें बोली गई है कि अगर दंड, इसका दंड सिस्टम का प्रयोग नहीं किया गया ना तो जो निचली कास्ट के जो लोग हैं ना, वो ऊपरी कास्ट वालों की जो जगह है उसको हड़प लेंगे। मतलब कि सीधा सीधा इतना ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन इसमें बात को लिए बोला गया तो सीधा सीधा जो डंडा का जो सिस्टम है, इसीलिए तो इसको क्रिटिसाइज किया जाता है मनुस्मृति को कि सीधा सीधा जो ब्राह्मण कास्ट है उसको प्रोटेक्शन के लिए ही ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशन मनुस्मृति लिखी गई है। ठीक है? These metaphors explain that the social order where wealth, prosperity, ownership, education and religious training is reserved for the three higher varnas would crumble. इसमें साफ़ साफ़ लिखा हुआ है ये सारे जो अभी एग्ज़ाम्पल जो ये बोली गई है ना ये मेटाफोर जो बोला गया है जो लोकोक्ति हम बोल सकते हैं या जो मुहावरे टाइप का जो बात बोली गई है उसमें वो उसमें सीधा सीधा ये बोला गया है कि जो सोशल ऑर्डर है जहाँ पर वेल्थ यानी कि जो धन है संपत्ति है, स्वामित्व है, शिक्षा है और धार्मिक प्रशिक्षण जो है वो तीन जो उच्च वर्ग हैं उन्हीं के लिए आरक्षित हैं, ठीक है? और उन, उसमें डंडा को फॉलो नहीं किया जाएगा तो ये ये बोल रहे हैं नीचे वाला जो वर्ण है, जो शूद्राज है, वो कब्जा कर लेंगे, ठीक है? All caste varnas would be corrupted by intermixture all barriers will be broken through. तो उसके हिसाब से, मनु के हिसाब से क्या है, अगर इस प्रकार ऐसा हुआ तो जो भी सभी जो मनु को ये डर है कि दंड के अभाव में एक जाति के बीच अच्छा हो जाएगा और क्या होगा, सभी जातियाँ वर्ण जो है भ्रष्ट हो जाएँगे और सभी बाधाएँ जो हैं वो टूट जाएँगी। और मनु को ये डर है कि दंड के अभाव में एक ही जाति के भीतर या उच्च जाति के पुरुष और महिला के बीच विवाह के अंतर्विवाही नियम समाप्त हो जाएँगे। ठीक है, इसको इंग्लिश में पढ़ते हैं। Manu fears that in absence of punishment the endogamous rules endogamous rules of marriage within the same caste or between the male of a higher caste and female of a lower caste would be broken and caste hierarchy and entitlement over power and resources would lose all meaning. ठीक है ना? तो क्या बोल रहे हैं वो कि इस प्रकार से जो अगर इस प्रकार की दंड की बाधाएँ खत्म हो गई तो मनु को ये डर है कि एक ही जाति के भीतर उच्च जाति के पुरुष और महिला के बीच में और जो निम्न महिला जाति की महिला है उसमें अंतर्विवाह होने जा रहा है, इंटरकास्ट मैरिज होएँगी, होना स्टार्ट हो जाएँगी और जो अंतर्विवाह है, इंडोगोमी है, वो सब क्या हो जाएगा, अंतर्विवाह यानी कि एक ही कास्ट में मैरिज का जो कंसेप्ट है वो खत्म हो जाएगा। निचली जाति का जो पदानुक्रम है समाज में जो बनाया गया है वो टूट जाएगा और उसका जो है उससे फिर क्या हो जाएगा कि जो भी जो भी हायरार्की बनी हुई है सोसाइटी में, जो हायरार्की बनाई गई है वो खत्म हो जाएगी अगर डंडा का जो है इस्तेमाल सही तरीके से नहीं किया जाएगा। तो बेसिकली दंड का इस्तेमाल क्यों किया जाना है कि चारों वर्ण जो है और सबसे छोटा वाला जो, सबसे नीचे वाला जो वर्ण है शूद्रा, शूद्र जो है वो अपने काम करते रहे, तीनों वर्णों की सेवा करते रहे, चू चा चपट बिल्कुल भी ना करे। सीधा सीधा यही बोला गया है इसमें। An ideal king therefore has to be truthful to the social order and should observe justice and dharma by making sure that social and economic restrictions placed by the varna order are not broken. तो एक आइडल किंग क्या करेगा, एक जो आदर्श राजा है वो क्या करेगा, वो ये इंश्योर करेगा कि जो सोशल ऑर्डर है वो प्रिजर्व रहे, जिससे कि जस्टिस और धर्म जो है बना रहेगा। जस्टिस और धर्म का मतलब ये है कि जो सामाजिक और जो आर्थिक रिस्ट्रिक्शंस हैं, बाधाएँ हैं, वो वर्णा सिस्टम के हिसाब से बनी रहनी चाहिए। नहीं अगर रहेंगी, डंडा का अगर प्रयोग नहीं किया जाएगा तो ये सामाजिक और आर्थिक जो बाध्यताएँ हैं, इसका मतलब क्या कि इस धर्म, इस वर्ण के लोगों को ये फॉलो करना है, इस वर्ण के लोगों को ये फॉलो करना है, और उन्हीं के हिसाब से उनके रिसोर्सेज भी हैं। ऑब्वियसली ब्राह्मणों के पास में ज्यादा, उसको ज्यादा दान मिलता था ज़मीन दान मिलती थी, उसको ज़्यादा पैसे मिलते थे दान में, और जो क्षेत्रीय थे, जो राजा था उसके पास सारे रिसोर्सेज होते थे, और जो राजा के काम, जो मंत्री होते थे उनके पास ज़्यादा अच्छे काम होते थे, और जो सबसे नीचे वाले क्षत्रिय थे उनके पास कुछ था ही नहीं। उनको खाली ना तो मनुष्य समझा जाता था उनको, और ना ही उनको इतने ज़्यादा रिसोर्सेज उनके पास, उनको झूठा खाने को मिलता था, झूठा जो बचा कुचा जो तीन कास्ट उसको दया भावना करके जो दे देते थे, काम भी करवाते थे, और उनके पास रिसोर्सेज भी नहीं थे। तो मनु के हिसाब से क्या है, सही किंग वही है जो इस ऑर्डर को बनाए रखेगा। ठीक है, a king who is of unsound mind, who is addicted to sensual pleasures and who is partial and uh, deceitful will not be able govern or adhere strictly to the caste order. उसके हिसाब से एक जो उस राजा को आ, सही नहीं माना जाएगा, उसको विकृत माना जाएगा, जो कि बेसिकली सेक्सुअल प्लेजर्स में ज़्यादा व्यस्त रहता है, और जो पक्षपाती है, धोखेबाज है, और वो इस प्रकार का राजा क्या है, शासन नहीं कर पाएगा और जाति व्यवस्था को सख्ती से पालन नहीं करवा पाएगा। ठीक है, ऐसा कौन बोल रहा है, manismriti में ही ये लिखा गया है। Manu therefore spells out that the king has been created to be the protector of the caste and orders, who all according to their rank discharge their several duties. तो मनु के हिसाब से राजा का को जातियों और जो the king has ensure the caste to do not break ranks, कि कास्ट जो है, जो हायरार्की है उसको ब्रेक नहीं करेंगी, तोड़ेंगी नहीं, और हर एक कास्ट जो है अपनी उनको जो काम सौंपे गए हैं उन कामों को करेगी। ठीक है, राजा को इसीलिए बनाया गया है कि इन सबको अपने अपनी रैंक के हिसाब से सारी जातियों को वो काम करवाए वो। ठीक है, यानी कि शूद्राज को पढ़ने लिखने की आजादी नहीं है, उसको उनका जो है शूद्राज को जो तीन कास्ट है उनकी सेवा करने की आजादी है सिर्फ। ठीक है, A king, a just king has to ensure that the caste do not break ranks, do not intermarry, intermarry and do not take up occupations which are not prescribed for them. तो एक अच्छा राजा वही होगा, एक न्यायिक राजा वही होगा, न्यायपूर्ण राजा वही होगा जो अपनी कास्ट को के जो भी रैंक है उनको तोड़ेंगे नहीं और अंतरजातीय विवाह नहीं करेंगे, कि राजा देखेगा कि इंटरकास्ट मैरिज नहीं होनी चाहिए।
साथ ही साथ और वो अपना जो व्यवसाय है, जो भी जिस कास्ट से जो उनका व्यवसाय जुड़ा हुआ है, वो वही व्यवसाय करेंगे। ये काम किसका देखने का है? राजा के देखने का है। यानी कि शादी को भी कौन अरेंज कौन देखेगा कि कोई इंटरकास्ट मैरिज तो नहीं कर रहा है, राजा देखेगा। इंटरकास्ट मैरिज करना manismriti में अलाउड ही नहीं है। समझ रहे हो? इंटरकास्ट मैरिज आज के टाइम में भी स्पेशली हिंदूज में इतना ज्यादा हुआ क्यों है? क्योंकि पीछे से ही आप लोगों के टेक्स्ट में लिखा गया है, लोगों को समझाया गया है कि ये गलत है, ठीक है। लेकिन आजकल जो है वो चीजें ब्रेक हो रही हैं क्योंकि कोई लॉजिक नहीं बनता है ना। और लॉजिक क्या दिखाया गया है, सीधा सीधा समझ में आ रहा है कि उन्होंने अपने फायदे के लिए ये सारी बातें लिखी गई हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि ज्यादा लोग अगर पढ़ लिख लेते तो उनकी जो उपाधि बनी हुई है, उनके जो प्रिविलेजेस हैं वो छिन जाते ना, उनको उनको वो वाला वो स्थान नहीं मिलता सोसाइटी में जो उन लोगों को ये रूल्स फॉलो करवाने में मिल रहा था, ठीक है। राजा का बेटा राजा ही बना रहेगा, उसकी तो पुश्तों के लिए वो सारी चीजें हो गई ना, चाहे वो कैसा भी है, शराबी है, नशेड़ी है, करेबी है, चाहे आगे आगे आने वाली हमने क्या देखी, manismriti में लिखा तो गया है कि राजा ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन बाद में इस तरीके की चीजें देखी गई। और जो ब्राह्मण्स की जो है जो सिचुएशन थी वो हमेशा से ही अच्छी थी, ठीक है। तो ये सारी चीजें किसमें ही बोली गई हैं, उस manismriti में बोली गई हैं। In addition, in the dispensing of justice, the king ought to with rigour chastise his enemies, behave without duplicity towards his friends and be lenient towards the Brahmanas. देखो साफ साफ लिखा हुआ है कि राजा को जो है क्या होना चाहिए। इसके अलावा न्याय प्रदान करते समय राजा को अपने शत्रुओं को कठोरता से दंडित करना चाहिए, अपने मित्रों के प्रति किसी कपट के व्यवहार करना चाहिए, यानी कि अपना अगर शत्रु को दंड देंगे तो कठोर होना चाहिए, अगर उसके फ्रेंड्स हैं तो लीनियंट रहेगा, ठीक है। आ, किसी भी तरीके से आ, आ, अपना behave his friend duplicity towards his friend, यानी कि अपने फ्रेंड्स को भी अगर वो ट्रीट करेगा तो किसी प्रकार का कपट नहीं करेगा। नहीं नहीं शत्रुओं को और मित्रों को अगर वो क्या देगा, दंड देगा तो सेम देगा, लेकिन ब्राह्मणों के प्रति उदार होना चाहिए। तो साफ साफ दिखाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है कि यहाँ पर जो है सीधा सीधा मतलब कि भाई अपने मित्र को भी अगर दंड देना, उसने कुछ गलत काम किया तो सेम दंड दो जो शत्रु ने गलत किया तो, लेकिन ब्राह्मण ने किया है तो उसको लीनियंट रखो, उस ब्राह्मण को ज्यादा दंड मत दो। मतलब यहाँ पे कितना बड़ा भेदभाव यहाँ पे देखो जस्टिस सिस्टम में भी है, ठीक है। तो manismriti का जो जस्टिस सिस्टम है, पनिशमेंट, अगर किसी ने गलत किया, अगर वो शत्रु है और अगर उस राजा का मित्र भी है तो सबको इक्वली ट्रीट करना है, इक्वल दंड देना है। लेकिन अगर वही दंड जो है ब्राह्मण ने किया है तो लीनियंट रहना है, ठीक है।
ये इसकी जो साथ साथ में आप लोगों को यहाँ से पनिशमेंट सिस्टम हम पढ़ रहे हैं और कहाँ कहाँ पे इसमें लूप होल्स हैं उसके बारे में हम जानने की कोशिश कर रहे हैं। राजा को सामाजिक व्यवस्था के रक्षक के रूप में अपनी भूमिका सदैव याद रखनी चाहिए, यानी कि उसे हमेशा याद रहना चाहिए कि उसकी क्या सोशल जो रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है उसकी। इस प्रयोजन के लिए राजा को सुबह जल्दी उठकर त्रिवि-, त्रिविध पवित्र विज्ञान में परंपरागत पारंगत और राजनीतिक विद्वान ब्राह्मणों की पूजा करनी चाहिए और उनकी सलाह का पालन करना चाहिए। साफ साफ लिखा हुआ है यहाँ पे। जाति व्यवस्था की शक्ति से रक्षा करने के लिए राजा को न केवल विद्वान और बुद्ध वृद्ध ब्राह्मणों की पूजा करनी चाहिए, बल्कि सदाचार का विकास करना चाहिए और बुराई से दूर रहना चाहिए। केवल एक राजा जिसने आत्मनियंत्रण में महारत हासिल कर ली है और ईर्ष्या, क्रोध और नाराजगी से मुक्त है, वह यह सुनिश्चित करने में सक्षम होगा कि प्रत्येक व्यक्ति अपने निर्धारित व्यवसाय का पालन करे और विवाह के माध्यम से सामाजिक रूप से दूसरों के साथ न जुड़े। The king should always remember his role as the protector of the social order. For this purpose, let the king, after rising early in the morning, worship the Brahmins who are well versed in the threefold sacred science and learned in polity and follow their advice. In order to strictly protect the caste order, the king should not only worship learned and aged Brahmins but should also cultivate virtue and shun vice. Only a king who has mastered self-control and is free of envy, wrath and res- uh, resentment will be able to ensure that each caste follows its stipulated occupation and does not commingle with others socially through marriage. The only relaxation to this strict system of social rules could at times be made for the Brahmins. यानी कि इस सामाजिक नियमों की कठोर व्यवस्था में सिर्फ और सिर्फ ब्राह्मणों को ही छूट मिली हुई थी, बाकी के जो भी कास्ट हैं, जो भी वर्ण हैं, उन सबको ये rules and regulation strictly follow करने थे। और फॉलो कौन करवाएगा? राजा करवाएगा। और जब बा-, बारी आएगी इन रूल्स एंड रेगुलेशंस की ब्राह्मणों पे, उन पे ये लागू नहीं होंगे। ठीक है। The king should shun all sorts of vices like excessive love for hunting, gambling, company of women, singing, music and dancing, because they can lead him astray from ruling and could his judgment according to Manusmriti.
राजा को शिकार करना, जुआ खेलना, महिलाओं के साथ रहना, संगीत सुनना, नृत्य देखना, ये सभी प्रेम से संबंधित जितने भी प्रकार की चीजें हैं वो उन्होंने बोला है कि ये अवगुण हैं और राजा को इनसे दूर रहना चाहिए। क्यों? क्योंकि इससे उसे शासन करने, ये सारी चीजें उसको शासन करने से भटकाएँगी, ठीक है। और ऐसा किसमें लिखा गया है? manismriti में ये लिखा गया है। Women for Manu are similar to property and other objects of desire who should be possessed but their use should be controlled. Manu के हिसाब से महिलाएँ जो हैं संपत्ति और अन्य इच्छा की वस्तुओं के समान हैं, जिन पर कब्जा करना चाहिए लेकिन उनका उपयोग नियंत्रित होना चाहिए। यानी कि महिलाओं की महिलाओं को क्या है, एक ऑब्जेक्ट समझा है, जैसे बाकी की वस्तुएँ होती हैं ना, महिलाएँ वस्तुएँ हैं, इंसान तो समझा ही नहीं है उन्हें। महिलाएँ क्या हैं, वस्तुएँ हैं, भोग विलास की और उसकी चीज जिस प्रकार से बाकी चीजों का ना पुरुष, क्योंकि manismriti क्या है, पुरुष प्रधान समाज है, जहाँ पे महिलाएँ भी उनकी जो है सुख सुविधा की जैसी बाकी वस्तुएँ होती है ना, जैसे आज के टाइम में हम बाकी वस्तुएँ यूज करते हैं, जैसे बेड हो गया, पंखा हो गया, कूलर हो गया, एसी हो गया, फ्रिज हो गया और बाकी की मशीनें हो गई, ऐसी वस्तुएँ हैं, इंसान नहीं है वुमेन्स भी। और वो क्या बोल रहे हैं, इसका इस्तेमाल जो है किस हिसाब से करना चाहिए, नियंत्रित होना चाहिए। यानी कि जिस प्रकार से मशीनें हमारे कंट्रोल में रहती हैं ना, ऑब्जेक्ट्स चीजें हमारे कंट्रोल में रहती हैं, उस हिसाब से manismriti के समाज में महिलाएँ जो हैं पुरुषों के कंट्रोल में रहती थी, ठीक है। इसीलिए manismriti को इतना ज्यादा क्रिटिसाइज किया जाता है। खैर, the only relaxation to this strict system of social rules could be times be made for the Brahmins. तो ये तो हमने पढ़ लिया था कि महिलाओं के लिए सामाजिक कानून में, अच्छा कहाँ पे आए थे हम, okay. This shall be elaborated upon in the section on social laws for women. और महिलाओं के लिए सामाजिक कानून अनुभाग में इसका विस्तार से वर्णन किया गया, मतलब पूरा चैप्टर लिखा हुआ है इस पे कि महिलाओं को कैसे रेगुलेट करना है, कैसे रूल करना है, कैसे कंट्रोल करना है। पूरा का पूरा सामाजिक सोशल लॉज फॉर विमेन का एक सेक्शन है manismriti में, उसमें लिखा गया है सारी बातें। इस प्रकार मनु न केवल राजतत्व के दैवीय सिद्धांत का आह्वान करते हैं, बल्कि वह राजधर्म के साधन के रूप में दंड की भी प्रशंसा करते हैं। तो इस प्रकार से जो मनु है उसमें वो किंगशिप का जो है राजतत्व का क्या है, एक डिवाइन थ्योरी, डिवाइन देते हैं कि भगवान ने बनाया है राजा को, और उसको जो है राजधर्म को पालन करने के लिए पनिशमेंट राजा का जो है हथियार है, यानी कि उसके द्वारा जो दंड के द्वारा जो है राजा पूरे इस सोसाइटी को मैनेज करेगा। दंडात्मक हिंसा के माध्यम से ही चीजों को उनकी जगह पर रखा जा सकता है। मनुस्मृति के हिसाब से दंड के हिसाब से ही लोग जो है, जो रूल्स बनाए हैं ना, उनको फॉलो करेंगे। राज्य के राजमर्रा के प्रशासन को चलाने के लिए मनुस्मृति राजा को मंत्रियों की नियुक्ति और इस राज्य को कैसे चलाया जाएगा, सोसाइटी को कैसे मैनेज किया जाएगा, उसके लिए मनुस्मृति में क्या बोला गया है कि राजा जो है मंत्रियों की नियुक्ति करेगा, विदेशी संबंधों पे काम करेगा, युद्ध के संचालन पे काम करेगा और जासूसों की एक प्रणाली बनाएगा, यानी कि जासूस भी नियुक्त करेगा और अन्य न्यायिक और राज नागरिक कार्यों के संबंध में विस्तृत व्यवहारिक सलाह देती है। यानी कि मनुस्मृति में किस प्रकार से राजा जो है मैनेज करेगा अपने जो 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 एक तो राज्य के अंदर के जो काम है और बाहर के भी, यानी कि विदेश नीति के बारे में भी बताया गया है, स्पाइंग सिस्टम के बारे में भी बताया गया है मनुस्मृति में, ठीक है। Thus, Manu not only invokes the divine theory of kingship, he also extols Danda as the instrument of Rajdharma. It is through punitive violence that things are kept in their place in order to carry out the everyday administration of the state. The Manusmriti offers a great deal of detailed practical advice to the king regarding appointment of ministers, foreign relations, conduct of war, system of spies and other spies and other judici- judici- juridical and civil functions. Manu advises that the king should employ seven or eight ministers from families who have served him well, who belong to noble upper castes, families who are trained in the use of weapons and whose worth has been proven. तो मनु सलाह देते हैं कि राजा को ऐसे परिवारों से सात या आठ मंत्रियों को नियुक्त करना चाहिए जिन्होंने उनकी अच्छी सेवा की हो और जो उच्च जाति से, उच्च परिवारों से बिलोंग करते हों और जिन्हों जिनको हथियारों का इस्तेमाल करना आता हो और जिनकी और जिनकी योग्यता सिद्ध हो चुकी हो कि राजा को पता हो कि भाई हाँ इनको सारे काम अच्छे आते हैं, ये मेरे प्रति लॉयल हैं और उच्च कास्ट से बिलोंग करते हैं, ठीक है। Manu advises that king should employ seven, अच्छा ये तो हो गया। The king should daily consult with them on matters of war, peace, administration of towns and king, kingdom, treasury and revenue, defense and tributes. तो राजा को प्रतिदिन युद्ध, शांति, नगरों और राज्य के प्रशासन, राजकोष और राजस्व, रक्षा और श्रद्धांजलि के मामलों पर उनसे परामर्श करना चाहिए। किनसे? जो मंत्री वो बनाएँगे। Task Task which are difficult for the king alone become far easier with the aid of trusted assistants.
उनके हिसाब से राजा अकेले, राजा को अकेले काम करना बहुत कठिन होता है, उसके लिए विश्वसनीय सहायकों की सहायता बहुत जरूरी हो जाती है। और अगर राजा के पास उसके विश्वसनीय सहायक होंगे तो उसके लिए इस सोशल ऑर्डर को मेंटेन करना आसान हो जाएगा। सबसे महत्वपूर्ण मुद्दों पर अपने मंत्रियों में सबसे भरोसेमंद और प्रतिष्ठित ब्राह्मण से चर्चा करनी चाहिए। तो मनु के हिसाब से ये जो उसके सबसे खास जो मंत्री होंगे और प्रतिष्ठित ब्राह्मण, क्योंकि कौन चुने जाएँगे, बोला ना उच्च कास्ट के व्यक्ति होने चाहिए ये आठ, तो उच्च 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 कास्ट कौन हुई, ब्राह्मण हुई, तो उनसे जो है चर्चा करनी चाहिए। बाहर से आने वाले बाहरी शत्रुओं से सुरक्षा उतनी ही महत्वपूर्ण है जितनी राज्य के भीतर सामाजिक व्यवस्था बनाए रखना। मनु के हिसाब से क्या है कि सिर्फ और सिर्फ अंदर सामाजिक व्यवस्था बनाए नहीं रखनी है, बाहर से कोई शत्रु ना आए, अटैक ना करे, उसके लिए भी बाहरी सुरक्षा भी जरूरी है। मनु के नियम राजा को कूटनीति के संचालन के लिए कुशल और जानकार राजदूत रखने की सलाह देते हैं। तो इसके लिए क्या कर रहे हैं वो, बाहर की सुरक्षा को कि बनी रहे, उसके लिए मनु राजा को ऐसे नियम बनाने की बात करते हैं जिसमें कि वो कुशल और जानकार राजदूत रख सकें, ठीक है, क्योंकि राजदूत राजा को सहयोगी बनाने में सक्षम बनाता है, वे शांति या युद्ध पर बातचीत करते हैं। राजदूत कौन होते हैं? जो डिप्लोमेट्स होते हैं, जो भेजते हैं राजा जो है दूसरे रा, राज्य में जो अपने राजदूत भेजता था ना, वही कि, और उससे उससे क्या मदद मिलती है, शांति और युद्ध के लिए बातचीत होती है, ठीक है। राजा को शत्रुओं की योजना के बारे में पहले से ही सूचित करने के लिए राजदूतों पर भरोसा करना चाहिए। यानी कि राजा को पहले से ही जानकारी कौन देगा कि फलाना जो राज्य जो है इस पे आपके राज्य पे अटैक करने वाला है या हमारे राज्य पे अटैक करने वाला है, राजदूत देंगे। रक्षा एक क्षेत्रीय राजा की सर्वोच्च चिंता होनी चाहिए और चार उपायों सुलह, रिश्वतखोरी, मतभेद और बल को नियोजित करके राजा को अपने राज्य की रक्षा करनी चाहिए। यानी कि अपने राज्य की रक्षा के लिए राजा का जो है ये सर्वोच्च कर्तव्य है और उसको साम दाम दंड भेद ये सारी चीजों चाहे कुछ भी उसको इस्तेमाल करना पड़े, लेकिन उसको अपने राजा की रक, राज्य की रक्षा करनी है। अर्थशास्त्र के रूप में manismriti इस बात की वकालत करती है कि एक शक्तिशाली दुश्मन के खिलाफ पहले सुलह की कोशिश करनी चाहिए, उसके बाद रिश्वत और चर्चा की जानी चाहिए। तो मनु के हिसाब से अगर कोई राज्य ज्यादा शक्तिशाली है तो भाई उससे पहले सलाह कर, सुलह करने की कोशिश करो, मतलब कि उससे पहले फ्रेंडशिप करने की कोशिश कर लो या बैठ बैठ करके भाई उससे सुलह कर लो कि भाई क्या प्रॉब्लम है, पहले उस पर डिस्कस कर लो। अगर कुछ अगर उसका कुछ निजात ना निकले तो रिश्वत देने की कोशिश करो, उस पर चर्चा देने चर्चा करने की को, को, कोशिश करो, ठीक है।
फिर भी राजा को किसी भी स्थिति के लिए तैयार रहना चाहिए। यदि सब कुछ विफल हो जाए तभी जोर जबरदस्ती अपनाई जानी चाहिए। अगर ये सारे, ये किसके संदर्भ में, अगर राज्य ज्यादा शक्तिशाली है तो, अगर वो ये सारी चीजें से नहीं मानता, यानी कि सुलह भी नहीं करना चाहता, ना रिश्वत लेना चाहता है, ना बात बातचीत करना चाहता है, किसी विषय पर चर्चा नहीं करना चाहता, तो फिर क्या करना चाहिए राजा को? फिर या राजा को जो है जोर जबरदस्ती का सहारा लेना चाहिए, यानी कि युद्ध का सहारा लेना चाहिए। फिर भी राजा को किसी भी स्थिति के लिए तैयार रहना चाहिए और कस्बों और पहाड़ियों में सुविधाजनक स्थानों पर किले बनाने की सलाह दी जाती है जो सैनिकों और हथियारों से सुसज्जित हों। तो फिर भी और क्या बोल रहे हैं कि राजा को बाहरी आक्रमण से बचने के लिए कस्बों और जो पहाड़ी हैं उनके चारों तरफ किले बनाने चाहिए, यानी कि जहाँ उसकी जनता रहती है वहाँ किले बनाने चाहिए और उन किलों में सैनिक होने चाहिए और जिनके पास सारे के सारे हथियार होंगे जो आक्रमण को रोक सके। ठीक है। Security from external enemies from outside is an important as maintenance of social order within the kingdom. The laws of the Manu advise the king to have skillful and acknowledgeable knowledgeable ambassadors for conduct of diplomacy. For the ambassador, ambassador enables the king to have allies, they negotiate peace or war. The king should rely on ambassadors for, to inform him uh, beforehand of the enemy's designs. Defense should be the uppermost concern of a Kshatriya king, and by employing the four expedients, conciliation, barbar- conciliation and bribery, uh, dissension and force, the king should protect his kingdom. As Arthashastra, Manusmriti advocates that against a powerful enemy, conciliation should be tried first, followed by bribery and discussion. It all else fails, if all else fails, only then coercion should be adopted. Yet the king ought to be prepared for any eventuality and is advised to build forts at convenient locations in towns and hills, well stocked with soldiers and weapons. मैंने ऑलरेडी हिंदी में आप लोगों को डिस्कस कर दिया, इंग्लिश में भी मैंने पढ़ दिया। Regarding regarding war, Manusmriti has a range of practical advice. The principle of Sam, Dam, Dand, Bhed is be employed. Force is to be used only when other three strategies have strategies have.
failed. तो भाई क्या बोल रहे हैं, युद्ध के संबंध में manismriti ने अनेक व्यवहारिक सलाह दी हैं, जिसमें वो साम दाम दंड भेद किसी भी सिद्धांत का प्रयोग कर सकता है। बल का प्रयोग केवल तभी किया जाना चाहिए जब अन्य तन, अन्य तीन रणनीतियां फेल हो जाएं। एक राजा को केवल तभी युद्ध छेड़, छेड़ना चाहिए जब उसे अपनी श्रेष्ठता और अपने शत्रुओं की कमजोरी का भरोसा हो और कूटनीति के सभी रूप समाप्त हो गए हों। यानी कि राजा को तभी युद्ध छेड़ना चाहिए कि जब उसे पता हो कि मैं सामने वाले राज्य को हरा दूंगा, ठीक है, और उससे पहले वो जितने भी ये तीन हैं, साम दाम और जो सलाह, उसको जो रिश्वत देना, उसको सलाह करने की कोशिश करना, जब ये सारे तरीके फेल हो जाएं तब राजा को क्या करना चाहिए, युद्ध के लिए जाना चाहिए। हमेशा यह सलाह दी जाती है कि किसी कमजोर लेकिन भरोसेमंद दोस्त को दुश्मन बनाने की बजाय उसका साथ दिया जाए। यदि राजा की सेना कमजोर हो और गोला बारूद अपर्याप्त हो तो पाठ में युद्ध न छेड़ने की सलाह दी गई है। तो राजा क्या बोल रहा है, अगर राजा को पता हो कि भाई मेरी सेना कमजोर है और मेरे पास हथियार भी नहीं है, गोला बारूद नहीं है, तो ऐसे राजा को युद्ध नहीं लड़ना चाहिए। यदि शत्रु बहुत शक्तिशाली है तो राजा को सलाह दी जाती है कि वह अपनी सेनाओं को दो भागों में बांटे और किसी अन्य मित्र राज्य में शरण ले ले। यानी कि अगर उसको लगे कि जो उस पर अटैक कर रहा है वो ज्यादा शक्तिशाली है, तो अपनी दो राज्यों में उसको, दो सेनाओं को दो हिस्सों में बांटे, एक सेना को वहीं उसी राज्य में छोड़ दे और दूसरे में क्या करे, जो कोई मित्र उसका राज्य है उसमें उसको शरण ले लेनी चाहिए। A king should always wage war when he is assured of his superiority and his enemies' weakness and all other forms of diplomacy have been exhausted. It always advisable to have a weak but trusted friend than to make him a enemy. The text advises against waging war if the army of the king is weak, weak and his ammunitions inadequate. In case of enemy is too strong, it is advised that the king should divide his armies into two and take refuge in some other friendly kingdom. After the war, if the king has managed to win, his aim should be to win friends rather than acquiring wealth and lands. Manu के अनुसार अगर राजा को सलाह दी जाती है कि उन अगर युद्ध के बाद राजा जीतने में कामयाब हो जाता है तो उसका उसे उद्देश्य धन और भूमि प्राप्त करने की बजाय दोस्तों को जीतना होना चाहिए। यानी कि दोस्ती, उसको अगर किसी राज्य को जीत लिया है तो उसको धन वगैरह उसका ना छीन करके उसको फ्रेंड बना लेना चाहिए, ठीक है।
Manusmriti seems to favor self-defense and friendship in interstate relations rather than a doctrine of imperial expansion. तो मनुस्मृति के हिसाब से साम्राज्य का विस्तार करने के बजाय अंतर्राज्यीय संबंधों में आत्मरक्षा और मित्रता का पक्ष लेती है। यानी कि मनुस्मृति किसी भी प्रकार के इंपीरियलिज्म की बात नहीं करती है कि राजा को अपने राज्य का विस्तार करना चाहिए, इसकी जगह पर उसे मित्र बनाना चाहिए। ठीक है, अगर कोई राजा उस पर अटैक करता है और राजा जीत जाए तो उसको छोड़ देना चाहिए, उसकी किसी भी वस्तु पर, किसी भी जमीन पर, भूमि पर कब्जा ना करके उसको अपना मित्र बना लेना चाहिए। In this regard it differs from the Arthashastra when which lays emphasis on imperial conquest. तो अर्थ, लेकिन अर्थशास्त्र में इसके अपोजिट है। अर्थशास्त्र में राजा, उसका क्या है, राजा का एक कर्तव्य क्या बताया गया है कि उसे अपने निरंतर या राजा को युद्ध करते रहना चाहिए ताकि वो ज्यादा से ज्यादा जमीन का को एक्वायर कर सके। तो acquisition is the one of the one of the duty of the king. तो राजा का जो है ये एक कर्तव्य बताया गया है कि वो एक्विजिशन जो है करता रहे, लगातार अपने साम्राज्य का विस्तार करता रहे। और विस्तार कैसा आएगा, युद्ध करके, दूसरे राज्यों को पराजित करके। ठीक है, the laws of the Manu advise the king to be extremely cautious to getting poisoned and assassinated, should have an elaborate system of spies to which over not just the external enemies but also the enemies within. तो मनु के राजा को मनु जो है, मनु के हिसाब से राजा को सतर्क रहना चाहिए ताकि उन्हें कोई जहर ना दे दे और उनकी हत्या ना कर दे। और ये सिर्फ और सिर्फ ऐसा ना कि उसकी हत्या और जहर बाहर बाहरी दुश्मन दे, बल्कि ऐसा जो है उसके अंदर भी कोई कर सकता है। ठीक है, और उसके उस पर न, इन सब चीजों पर नजर रखने के लिए मनु जो है जासूसों की एक विस्तृत व्यवस्था की बात करते हैं कि राजा के पास जो है विस्तृत व्यवस्था मात्रा में जो है जासूस होने चाहिए। ठीक है, The laws of the Manu advise the king to be extremely cautious of getting poisoned. अच्छा, ये वाला डिस्कस कर लिया। The Manusmriti envisages a system of administration which extend from village to the king. Village is the unit of local administration as each village is to have a lord who shall report to the lord of 10 villages, who is who in turn shall report to overseer of 20 villages. The lord of the village shall see it, uh, see to it uh, that the expected amount of food, drink and fuel is being supplied from the village under his command to the king. A minister of village affairs will oversee the functioning of all these lords. Similarly, a superintendent is to be appointed in each town who shall look after the work of officials in each department of town administration. तो इस पैराग्राफ में जो है मनु के प्रशासनिक व्यवस्था कैसी होनी चाहिए उसके बारे में बता रहे हैं। manismriti में प्रशासन की एक ऐसी प्रणाली की परिकल्पना की गई है जो गाँव से लेकर राजा तक फैली हुई है। गाँव जो है स्थानीय प्रशासन की इकाई है, क्योंकि प्रत्येक गाँव का एक स्वामी होता है जो दस गाँव के स्वामी को रिपोर्ट करेगा, जो बदले में बीस गाँव के पर्यवेक्षक की को रिपोर्ट देगा। यानी कि कैसे एडमिनिस्ट्रेशन कैसे है, सबसे ऊपर में राजा है, फिर प्रत्येक गाँव में जो है एक, प्रत्येक गाँव का एक स्वामी होगा, जैसे आज के टाइम में सरपंच होता है। फिर वो सरपंच जो है या जो वो जो स्वामी जिसमें इसको में बोला गया स्वामी स्वामी जो बोला गया है वो दस गाँव, फिर ऐसे ही दस गाँव को मिलाकर के एक स्वामी बनाया जाएगा, ठीक है। फिर वो दस गाँव का जो एक स्वामी होगा वो उस बीस गाँव का फिर से एक स्वामी होगा, उस पर्यवेक्षक को उसको क्या देगा, वो रिपोर्ट देगा। यानी प्रत्येक गाँव का एक स्वामी दस गाँव का मिला करके एक स्वामी जो चुना जाएगा उसको रिपोर्ट करेगा। और ये जो दस गाँव वाला जो स्वामी है वो किसको रिपोर्ट करेगा, वो बीस गाँव को के लिए एक स्वामी बनाया गया है उसको रिपोर्ट करेगा। फिर गाँव का स्वामी यह देखेगा कि, यानी कि जो प्रत्येक गाँव के लिए जो स्वामी बनाया गया है वो क्या देखेगा, वो यह देखेगा कि जो जो उसके गाँव, जो उसके अधीन जो गाँव है उस गाँव में पूरा का पूरा भोजन की व्यवस्था है, खाने पीने की व्यवस्था है, ईंधन की व्यवस्था है, सब चीजों की व्यवस्था को वो देखेगा, ठीक है। ग्राम मामलों का एक मंत्री बनाया जाएगा, इन सभी सरदारों के कामकाज की देखरेख करेगा। यानी कि इन सारे गाँवों के जो भी स्वामी बनाए गए हैं वो ठीक ढंग से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, उसके लिए एक मंत्री बनाया जाएगा, ठीक है। जैसे आज के टाइम में हमारे भी यहाँ पे भी अलग अलग मिनिस्ट्रीज बनी हुई है ना, तो सेम टाइम पे उस वहाँ पर भी सिस्टम इसी प्रकार इसी से मिलता जुलता था। इसी प्रकार प्रत्येक कस्बे में एक अधीनस्थ अधीनिक अधीक्षक सुप्रिंटेंडेंट नियुक्त किया जाना जाना है। मतलब एक सुपरिंटेंडेंट होगा, एक अधीक्षक होगा जो नगर प्रशासन के प्रत्येक विभाग में अधिकारियों के कामकाज की देखभाल करेगा। यानी कि अलग अलग ऑफिसर्स जो हैं प्रशासन में, नगर प्रशासन में, उनके कामकाज की देखभाल करेगा। और राजा को सलाह दी जाती है कि वह मध्यम मात्रा में कर लगाए, ठीक है। ओके, यहाँ तक हमने देख लिया। The king is advised to impose moderate taxes, just like the bee or a leech take only moderate amounts of food. किस हिसाब से कि जैसे मधुमक्खी और जो जोंक होती है वो जितनी उनको जरूरत होती है उतना ही वो भोजन लेती हैं, उसी हिसाब से राजा को भी टैक्स लगाने चाहिए। यानी कि ऐसा नहीं कि भर भर के टैक्स लगा दे और जनता दे ही ना पाए, ठीक है। The king who exploits his subjects digs his own grave. वो तो अगर राजा ज्यादा लालच में आकर के ज्यादा टैक्स लगाएगा तो वो मनु क्या बोलता है, वो अपनी कब्र खुद ही खोद रहा होता है, क्योंकि जनता दुखी हो जाएगी, वो टैक्स देगी नहीं और फिर क्या करेगी, उसके खिलाफ वो करेगी।
Different kinds of taxes in the form of revenue, fees, fines are to be levied. तो उसके हिसाब से अलग अलग तरीके के जो है वो त, वो लगा सकता है, टैक्स लगा सकता है, जैसे कि राजस्व टैक्स हो गया, शुल्क हो गया, जुर्माने हो गए, पेनल्टीज हो गई, है ना, इस प्रकार के टैक्स वो लगा सकती है। The property of corrupt officials is to be confiscated. In no circumstances though the king can tax a Shrotriya, a Brahmin who studies Vedas. क्या बोल रहे हैं कि भ्रष्ट अधिकारियों की संपत्ति को जब्त कर लेना चाहिए। हालाँकि किसी भी परिस्थिति में राजा एक श्रोत्रिय, एक ब्राह्मण जो वेदों का अध्ययन करता है, पर कर नहीं लगा सकता। अगेन फिर से टैक्स पे जो है ब्राह्मण को छूट मिल गई, सीधी सादी। In the fact the king is advised to denote, donate and gift generously to a Brahmins. इन इसके इसके अलावा राजा को ब्राह्मणों को बहुत ज्यादा दान देना चाहिए, टैक्स तो लगाना ही नहीं चाहिए, उल्टा दान देना चाहिए, उन्हें ही पैसे देने चाहिए। Without a strong financial base and an, an efficient and honest administration to collect taxes, no kingdom can exist. तो राजा एक manismriti के हिसाब से, मनु के हिसाब से अगर एडमिनि टैक्स कलेक्ट करने के लिए ईमानदार और कुशल प्रशासन नहीं होगा तो उस राज्य का जो एग्जिस्टेंस जो है वो खतरे में पड़ सकता है। ठीक है, क्योंकि सारी व्यवस्थाएँ तो पैसे से चलेंगी ना। अगर पैसा, और पैसा कहाँ से मिलेगा? टैक्स से मिलेगा, और टैक्स को कलेक्ट करने वाला सिस्टम अच्छा नहीं होगा और वो उसको कलेक्ट करने वाले जो अधिकारी हैं वो ईमानदार नहीं होंगे, तो पूरा सिस्टम ही खत्म हो जाएगा, पूरा राज्य की अस्तित्व के लिए ही खतरा पैदा हो जाएगा। The Manu Smriti expounds on the organization of justice functions to be performed by the king in civil and criminal matters. तो कहाँ गया हिंदी वाला? मनुस्मृति दीवानी और फौजदारी मामलों में राजा द्वारा किए जाने वाले न्याय कार्यों के संगठन की व्याख्या करती है कि राजा को जस्टिस से रिलेटेड कौन कौन से सिविल और क्रिमिनल मैटर्स पे जो है उसके क्या क्या कर्तव्य हैं उनके बारे में भी बताती है। As already explained, Justice for Manu is primarily the proper maintenance of the four-fold Varna order with the Brahmin made male occupying the most privileged position, Shudra the least and with women being treated as property. और क्या है ये जस्टिस सिस्टम? जैसा कि बताया गया है जस्टिस सिस्टम में क्या है कि चार जो वर्ण हैं वो अपने जो उनके कामकाज हैं उनको जो है फॉलो करेंगे और जहाँ पर जो ब्राह्मण पुरुष लोग हैं उनको सबसे ज्यादा प्रिविलेज्ड प्राप्त हैं और जो शूद्र हैं उनको सबसे नीचे वाले, और औरतों की जो कंडीशन है वो खाली पीली क्या प्रॉपर्टी के सम, सम, के समान ही उनको समझा जाता है। यानी कि ब्राह्मण जो ब्राह्मण हो या शूद्रा हो, किसी में वुमेन्स की जो ऑलरेडी हमने डिस्कस किया कि स्थिति बहुत खराब थी। Justice would also mean that the powerful positions of Brahmin and the king are retained. न्याय का अर्थ यह भी होगा कि ब्राह्मण और राजा की शक्तिशाली पद बरकरार रहें। यानी कि राजा और ब्राह्मण, न्याय का मतलब ये है कि जस्टिस सिस्टम का मतलब ये है कि जो ब्राह्मण्स को जो प्रिविलेजेस दिए गए हैं ना वो हमेशा ऐसे के ऐसे रहेंगे, उनमें कोई भी छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए, और जो राजा के प्रिविलेजेस हैं उनमें भी कोई छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए। उनके हिसाब से वही न्याय है, वही न्यायिक व्यवस्था है। ठीक है। इस प्रकार मनु लिखते हैं, राजा के न्यायालय में ब्राह्मण और अनुभवी पार्षद शामिल होंगे और उसे जाति वर्ण के आधार पर दावेदारों के कारणों की जाँच करने दें, मुकदमों की देखभाल करें तो जिम्मेवारी एक ब्राह्मण को सौंपी जानी चाहिए। सिविल सूट के मामले चिंता का विषय है। ऋण का भुगतान न करना, जमा और प्रतिज्ञा, स्वामित्व के बिना बिक्री, भागीदारों के बीच चिंताएँ, उपहारों की बहाली, मजदूरी का भुगतान न करना, समझौतों का गैर प्रदर्शन, बिक्री और खरीद की मंदी, मालिक के बीच विवाद और उनके नौकर सीमाओं के संबंध में विवाद, हमला, मानहानि, चोरी, डकैती और हिंसा, व्यभिचार, आदमी और पत्नी के कर्तव्य, विरासत विभाजन और जुआ और सट्टेबाजी, इतनी सारी चीजें बताई हुई हैं उन्होंने। The Manu writes, the king's court of justice would comprise himself together with Brahman, Brahmins and experienced counselors, and let him examine the causes of uh, situated by the order of castes. In case the king is not able to personally attend to the suits, the responsibility should be delegated to Brahmin. Masters of civil suits concern non-payment of debt, deposit and pledge, sale without ownership concerns, ये सारी चीजें क्या है उसमें शामिल कही हैं, क्या क्या चीजें उसमें उन, जो है <clears throat> कानून बनाएँगे, ठीक है, उसके बारे में बताया गया है। राजा को यह देखना है कि कानून की व्याख्या केवल ब्राह्मण को ही करनी चाहिए, शूद्र को कदापि नहीं। सीधा सीधा साफ साफ लिखा गया है कि कानूनों की व्याख्या कौन करेगा? ब्राह्मण ही करेंगे, शूद्र नहीं करेंगे। क्योंकि उस राजा का राज्य है जो शूद्र को कानून बनाने ते समय देखता है, जल्द ही दलदल में गाय की तरह डूब जाएगा। और जिस राज्य में शूद्र बहुत अधिक हैं, जो नास्तिकों और द्विजों से वंचित हैं, जल्द ही पूरी तरीके से नष्ट हो जाएगा। क्या बोल रहे हैं मनु? अगर शूद्रों को अगर किसी भी प्रकार से कानून वगैरह बनाने में या व्यवस्था में उनको हक दे दिया गया, उनको चुन लिया गया, तो ऐसा राज्य खत्म हो जाएगा, ऐसा बोल रहे हैं मनु। राजा को यह देखना चाहिए कि नाबालिगों, महिलाओं, विधवाओं और सभी जातियों के पुरुषों से उनकी संपत्ति न लूटी जाए। सामान्यतः सभी जातियों के पुरुषों को गवाह के रूप में बुलाया जा सकता है। केवल विशिष्ट और अत्यावश्यक स्थितियों में ही बीमार पुरुषों, महिलाओं और नाबालिगों को गवाह के रूप में प्रवेश किया जाना चाहिए। मनुस्मृति द्वारा निर्धारित दंड जाति व्यवस्था को दर्शाते हुए, जिसमें उदारता ब्राह्मण के लिए और गंभीरता तीन निचले वर्णों के लिए आरक्षित है। झूठी गवाही देने पर तीन निचले वर्णों का जुर्माना और निर्वासन दिन होना चाहिए, जबकि ब्राह्मण को केवल निर्वासित किया जा सकता है। ठीक है, interpretation of law should only be done by Brahmin and never a Shudra. For the kingdom of that monarch who looks on a while a Shudra settles the law will soon sink like a cow in a in a morass, and the kingdom where Shudras are very numerous, which is uh, infested by atheists and destitute of twice born, soon entirely persists. The king should see it see to it that minors, women, widows, and men of all caste are not robbed of their property. In general, men of all caste could be called as witness, यानी कि विटनेस के लिए किसे बुलाया जा सकता है? सभी कास्ट के सिर्फ आदमियों को। Only in a specific and urgent situations should sick men, women and minors be admitted as witness. Witness. The punishments prescribed by Manusmriti reflect the caste order, with the leniency being reserved of, for the Brahmin and severity for the three lower varnas. For giving false advice, fine and punishment should uh, befall on three lower varnas, while a Brahmin on, can only be banished. मतलब कि अगर पनिशमेंट के लिए भी जो तीन कास्ट की जो लोग है ना, उनके लिए तो पनिशमेंट बहुत कठोर बनाई है, लेकिन ब्राह्मणों के लिए बहुत ही लीनियंट है। अगर किसी ने पनिशमेंट देनी है तो उस पर जुर्माना भी लगा सकते हैं और देश निकाल भी दे सकते हैं, लेकिन ब्राह्मणों को सिर्फ और सिर्फ क्या दिया जाएगा, उनको सिर्फ निकाला जाएगा, उन, उन्हें कोई भी किसी भी तरीके की बाकी की जो चीज़ें ज़्यादा कठोर पनिशमेंट नहीं दी जाएगी, ठीक है। For giving false evidence, fine and punishment should fall on the three lower varnas, while a Brahmin can only be banished. Similarly, Brahmin is exempted from corporeal torture and capital punishment. और इसके साथ साथ ब्राह्मणों को जो है शारीरिक यातना और मृत्युदंड से भी वंचित रखा गया है। ना तो उनको शारीरिक यातना दी जाएगी यानी कि मार पिटाई, और ना ही उनको मृत्युदंड दिया जाएगा। बाकी तीन कास्ट को दे सकते हैं, तीन वर्णों को। A Shudra who insults a twice born man with gross invectives shall have his tongue cut out, for he is of low origin, while a Brahmin will be fined 12 panas for defaming a Shudra. अच्छा, अब देखो इसमें क्या बोला गया, जबकि एक शूद्र की निंदा करने पर ब्राह्मण को सिर्फ बारह पन का जुर्माना लगाया जाएगा, लेकिन अगर कोई शूद्र किसी दिग्विज पुरुष को के लिए अपशब्द बोलता है, अपमान करता है, तो उसकी जीभ काट ली जाएगी। क्यों? क्योंकि वो नीचे की कास्ट से है, ठीक है। वाइल अच्छा, the law place special restrictions on Sudras insulting the twice born man and prescribe several corporal punishments. For instance, twice, अच्छा ये बोल दिया। Uh, Sudras who spits on a twice born man is to have his lips cut off. In case a twice born man insults a Sudra, only a fine may be imposed. क्या बोल रहे हैं कि आ, अगर किसी दिग द्विज पुरुष को अपमान करना किया जाए, यानी कि अपर कास्ट के पुरुषों का अगर कोई शूद्र अपमान करेगा तो उस पर विशेष प्रतिबंध लगाएँगे और गंभीर शारीरिक दंड भी उसमें दिए जाएँगे। उदाहरण के लिए यदि कोई शूद्र किसी भी अपर कास्ट के व्यक्ति पर थूकता है तो उसके लिए उसके होठ काट दिए जाएँगे और होठ काट दिए जाते थे। यदि कोई द्विज व्यक्ति किसी शूद्र का अपमान करता है तो केवल उस पर जुर्माना लगाया जाता था। manismriti में वर्णित नागरिक एवं आपराधिक कानून व्यवस्था सभी के लिए दंडात्मक उपाय निर्धारित करते हुए अभियुक्त की जाति के अनुसार दंड की प्रकृति और जाति सीमाओं के उल्लंघन की प्रकृति निर्धारित करती है। यानी कि जो सिविल और क्रिमिनल लॉ सिस्टम जो प्रिस्क्राइब्ड है manismriti में, वो किसके हिसाब से, उसमें पनिशमेंट किसके हिसाब से, जाति व्यवस्था के हिसाब से है। The civil and criminal law system prescribed in Manu Smriti, while prescribing punitive measures for everyone, determines the nature of punishment according to the caste of the accused and the nature of violation of the caste boundaries. ठीक है।
अब हम पढ़ेंगे सोशल लॉ, सामाजिक कानून। सामाजिक व्यवस्था का संरक्षण, महिलाओं के नियंत्रण के साथ जाति व्यवस्था का पदानुक्रम मनुस्मृति की मुख्य चिंता है। इसीलिए हमने देखा कि पाठ द्वारा निर्धारित राजधर्म की काफी हद तक राजा द्वारा इस सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए दंड के साधन का उपयोग करने से संबंधित है। ठीक है, social law, the preservation of social justice, the hierarchy of caste system coupled with the control of women is the main concern of Manusmriti. ठीक है, मनुस्मृति का सबसे ज्यादा किस पे ध्यान रखता है कि सिस्टम में जो जो समाज है उसमें कास्ट सिस्टम की जो हायरार्की है वो बनी रहे और विमेन्स पे कंट्रोल बना रहे। That is uh, that is why we saw the even the Rajdharma laid out by the next largely concerns itself with the king using the instrument of punishment to maintain this social order. और इसी के हिसाब से जो राजा का जो राजधर्म बताया गया है, जिसमें राजधर्म क्या है, इस सोशल व्यवस्था को बनाए रखना और इसके लिए क्या करना, आ, जो है पनिशमेंट का जो है प्रावधान किया गया है। ठीक है। However, special attention needs to be paid to how the Manusmriti idealized the social system. हालाँकि जो इस बात पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है कि किस प्रकार मनुस्मृति ने सामाजिक व्यवस्था को आ, किस प्रकार आदर्श बनाया है। It advocated a social system where each caste stuck stuck to his to its allotted profession and interaction between them was bare minimum. और इस हिसाब से इस व्यवस्था में जो व्यवस्था बनाई गई है उसमें विभिन्न जातियों, अच्छा इसमें जो सामाजिक व्यवस्था है उस वो इस प्रकार की व्यवस्था है जहाँ पर प्रत्येक जाति अपने आवंटित जो उसके काम है, यानी कि पर्टिकुलर कास्ट एक ही काम को करेगी, उसी काम को करेगी, इस और इसी बात का जो है जो राजा है उस बात की देखभाल करेगा। ये उसकी ड्यूटी है कि देखे कि प्रत्येक कास्ट का व्यक्ति उसी कास्ट से जुट, जुने, जो जुड़े हुए काम है वही काम करे। Therefore it restricted marriages between different caste and saw mixed caste with contempt. This also required the additional restrictions be placed on women. और इस प्रकार से इसीलिए इस इस मनुस्मृति के जो जो व्यवस्था बताई गई है उसमें विभिन्न जातियों के बीच विवाह को प्रतिबंधित किया गया है और मिश्रित जातियों के को जो है हेय दृष्टि से देखा गया है, यानी कि खराब दृष्टि से देखा गया है। इसके लिए यह भी जरूरी था कि महिलाओं पर अतिरिक्त प्रतिबंध लगाए जाएँ, इसीलिए विमेंस पे ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई थी। अब हम देखते हैं उस जो सोशल लॉज में मैरिज जो है, शादी जो है, उससे संबंधित क्या कानून बनाए गए हैं, क्या कानून बताए गए हैं, किसमें, मनुस्मृति में। Marriage law prescribed by Manusmriti adhere strictly to the caste ranking.
जो शादी की जो व्यवस्था है, जो कानून है, विवाह के जो कानून कानून है, वो जाति रैंकिंग के हिसाब से ही उनको पालन किया जाता है। यानी कि किस जाति में किस प्रकार के शादी से संबंधित कानून होंगे, वो उस जाति, कौन सी जाति से बिलोंग करते हैं, उसी पर बेस्ड होंगे, ठीक है? यानी कि हर जाति में शादी के जो कानून है, वो अलग अलग थे। It lays down that a Brahmin's first marriage should necessarily take place to a woman of equal caste. ब्राह्मण इसके हिसाब से जो ब्राह्मण की जो पहली शादी होगी वो सेम कास्ट की महिला से ही होनी चाहिए। For his subsequent marriages he may take a woman from the three lower varnas as a wife. इसके बाद वाली शादियाँ वो किसी भी वर्ण की कास्ट में से कर सकता है, यानी कि मल्टीपल मैरिजेस अलाउड थी, ठीक है। But the text strongly advises against a Brahmin man marrying a Sudra woman, warning that such a union will result in misfortunate for the man. और इसमें स्ट्रोंगली मतलब कि इस टेक्स्ट में manismriti में बोला गया कि ब्राह्मण को जो है शूद्र वुमेन से शादी जो है नहीं करनी चाहिए। क्या बोला है कि उसने उस अपने बाद के विवाहों में वो, लेकिन पाठ में मतलब कि टेक्स्ट में बोला गया कि ब्राह्मण पुरुष को शूद्र महिला से शादी करने के खिलाफ दृढ़ता से सलाह सलाह देता है, चेतावनी देता है कि इस तरीके के मिलन से पुरुष के लिए दुर्भाग्य होगा। यानी वो क्या बोल रहे हैं, अगर वो शूद्रा जाति की महिला से कोई ब्राह्मण शादी करता है, पहली शादी तो उसे ब्राह्मण कास्ट की महिला से ही करनी पड़ेगी, बाद वाली शादियाँ वो किसी भी तीन वर्णों की से कर सकता है। और वो बोलता है कि शूद्रा वर्ण, शूद्र की जो जाति की जो महिलाएँ होती है उससे सब शादी करनी नहीं चाहते, नहीं चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा होगा तो उसका दुर्भाग्य होगा। ऋषि मुनि कहते हैं दो बार जन्मे पुरुष जो अपनी मूर्खता में निम्न शूद्र जाति की महिलाओं से शादी करते हैं, जल्द ही अपने परिवारों और अपने बच्चों को शूद्र के राज्य में गिरा देते हैं। तकनीकी रूप से मनु का कानून कहता है कि एक महिला को अपनी जाति और उच्च जाति के लोगों से शादी करने की अनुमति है। इसी तरह कोई पुरुष अपनी जाति के भीतर या निचली जाति की महिला से शादी कर सकता है, यानी कि इंटर कास्ट मैरिजेस अलाउड तो हैं, ठीक है। Technically, the law of Manu states that a woman is permitted to marry those of her own caste and those of her higher caste. Similarly, a man may marry within his caste or to a woman from the lower caste. Manusmriti elucidates the eight rites, uh, rites of marriages that are recognized in the Brahminical tradition. Manusmriti में जो विवाह के आठ संस्कारों का वर्णन किया गया है, जिसमें ब्राह्मणवादी परंपरा को मान्यता प्राप्त है। पहला है ब्रह्मादीवा।
ऋषि, प्रजापता, पताया, असुरा असुरा, गंधर्वा राक्षसा एंड पैशासा, यानी कि राक्षस, पैच, पिशाच जिसको बोलते हैं हम। आठ संस्कार कौन से बताए हैं? ब्रह्मा ब्रह्मा दिव्य, ऋषि, प्रजापत्य, असुर, गधर, गंधर्व, राक्षस और पैशाच। The gift of a daughter along with वेदों के विद्वान व्यक्ति को बहुमूल्य उपभाषणों सहित कन्या का दान करना ब्रह्मा संस्कार है। The gift of a daughter along with costly jewellery to a man learn to in the Vedas is the Brahma रीत। मतलब कि उनके हिसाब से दान, वो डाउरी देना बहुत ही अच्छा माना गया है। The gift of a daughter along with costly ornaments to priest who has come to perform a sacrifice ceremony is called the Daiva marriage, Divya marriage. और उनके हिसाब से यज्ञ अनुष्ठान करने आए हुए पुजारी को बहुमूल्य आभूषणों के साथ बेटी का उपहार देना दिव्य विवाह कहलाता देव विवाह कहलाता है। दूल्हे से गाय और बैल की जोड़ी के बदले में बेटी का दान करना ऋषियों का मार्ग है। दंपति को आशीर्वाद और सम्मान के साथ बेटी का उपहार देना प्रजापत्य संस्कार है। जब कोई दूल्हा महिला को और उसके रिश्तेदारों को अपनी क्षमता अनुसार अपनी संपत्ति देने के बाद उसे प्राप्त करता है तो उसे असुर विवाह कहा जाता है। यानी कि दूल्हा नहीं दे सकता, अगर दूल्हा देगा तो उसे असुर विवाह माना जाएगा। दिव्य विवाह किसे माना गया है? जिसमें लड़की के लोग लड़की देते हैं और पैसा देते हैं, दान देते हैं। संभोग की इच्छा से स्त्री और उसके प्रेमी का स्वैच्छिक मिलन गंधर्व विवाह कहलाता है। यानी कि संभोग की इच्छा, यानी कि किसी ने अगर औरत ने, किसी लड़का लड़की ने अगर प्रेम विवाह किया है तो उसको गंधर्व विवाह बोला जाता है। अपने रिश्तेदारों को मारकर स्त्री को उसके घर से बलपूर्वक अपहरण करना राक्षसों का तरीका है। यानी किसी ने किसी को के रिश्तेदारों को मार करके किसी के साथ शादी की है तो उसको क्या बोलते हैं? राक्षसों का तरीका। नशे में, नींद में या भटकी हुई स्त्री के साथ चोरी छिपे छेड़खानी या आ, को पेशाच नामक मिलन का सबसे नीच और पापपूर्ण तरीका बताया गया है। यानी कि रेप करना सबसे ज्यादा खतम खराब बताया गया है, उसको पेशाच बोला गया है। पहली छह विधियाँ ब्राह्मणों के लिए स्वीकृत है, अंतिम चार विधियाँ क्षत्रिय के लिए स्वीकृत है और अंतिम चार राक्षस संस्कार के उपवाद के साथ वैश्य और शूद्रों के लिए वैध है। जैसा कि आसानी से देखा जा सकता है, विवाह का उद्देश्य उच्च जाति के पुरुष की श्रेष्ठ स्थिति को बनाए रखना है। manismriti उन उन, उस प्रकार के विवाह की अनुशंसा करती है जहाँ दूल्हा, दुल्हन का परिवार बेटी को महँगे उपहार देता है और उसके साथ दूल्हे के घर जाने के लिए बोलता है। ठीक है? अब हम देखते हैं कि महिलाओं की क्या सिचुएशन थी, महिलाओं के बारे में क्या बोला गया है। उपरोक्त चर्चा से यह पता चलता है कि महिलाओं को एक ऐसे प्राणी के रूप में चित्रित किया गया है जिसे मुख्य रूप से उनके परिवारों द्वारा संरक्षित और नियंत्रित करने की आवश्यकता है। यानी कि महिलाओं को कैसा माना गया कि उनको पूरा का पूरा कंट्रोल में दिए रखा गया है पुरुषों के, और ऐसा माना गया कि भाई उनके अंदर तो कुछ दिमाग में कुछ है नहीं, इनको सब तरीके से चलाने के लिए पुरुषों वही सबसे ज़्यादा महान है, उन्हीं के पास ज़्यादा दिमाग है, उन्हीं को चलाना चाहिए इन्हें। manismriti उन्हें विश्वासघाती संस्थाओं के रूप में देखती है जो एक धार्मिक व्यक्ति को धर्म से भटका सकते हैं और इच्छाओं के मार्ग पर ले जा सकते हैं। उन्हें ऐसी संपत्तियों के रूप में चित्रित किया गया है जिन्हें यदि उचित रूप से नियंत्रित किया जाए तो मालिक पति को सुख और समृद्धि मिल सकती है। manismriti द्वारा महिलाओं के लिए निर्धारित कर्तव्य महिलाओं से अपेक्षा करते हैं कि वो खुद को प्रशिक्षित करे और पुरुष के स्वामित्व वाली संपत्ति के रूप में अपनी स्थिति का आनंद लेना सीखे। यानी कि ये बोला गया है कि महिलाओं को सिर्फ़ और सिर्फ़ पुरुष के पुरुष स्वामित्व में उसके लिए दास बन के काम करे और उसी में अपनी खुशी ढूंढे। बाल्यावस्था में स्त्री को अपने पिता के अधीन रहना चाहिए, युवावस्था में अपने पति के, और जब उसका स्वामी मर जाए तो उसे अपने पुत्रों के अधीन रहना चाहिए। एक महिला को कभी भी स्वतंत्र नहीं होना चाहिए। चाहिए मनु के नियमों के हिसाब से तो यही है, अगर बचपन में उसका पिता उस पर कंट्रोल करेगा, फिर उसका भाई उस पर कंट्रोल करेगा, पति मर गया तो फिर शादी होने के बाद क्या उसका पति कंट्रोल करेगा, अगर पति मर गया तो फिर उसका पुत्र करेगा। उसकी अपनी कोई इच्छाएँ नहीं, कुछ भी नहीं, वो अपनी मर्ज़ी से कुछ काम नहीं करेगी, वो खाली एक वस्तु है। जो महिला अपनी स्वतंत्र इच्छा के लिए अपने पति या पिता या पति का घर छोड़ देती है, वह अपने और अपने परिवार के लिए अपमान का कारण बनती है। जो आज की हमारी सोसाइटी में यही प्रचलित है ना, यही सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई हुई हैं। ये कहाँ से है? ये हमारे पीछे टेक्स्ट में लिखी हुई हैं, खराब बातें। manismriti का विधान है कि स्त्री को न केवल घर का प्रबंधन करना चाहिए, बल्कि उसे प्रसन्नतापूर्वक करना चाहिए। हम्म बिना सोचे समझे घर का काम में कर, घर का काम करती रहे वो। उसे हमेशा खुश रहना चाहिए घरेलू मामलों के प्रबंधन में, और उसे चतुर होना चाहिए, बर्तन साफ़ करना चाहिए उसको, और कम खर्चा करना चाहिए उसको। एक महिला को न केवल पुरुषों द्वारा मूल्यवान संपत्ति के रूप में माना जाता है, बल्कि पाठ आगे बताता है कि मांग करें कि उसे खुद को इस तरह तरह से व्यवहार करने के लिए तैयार करना चाहिए।
यदि महिलाओं का धर्म इस प्रकार एक विवाहित महिला का सबसे महत्वपूर्ण कर्तव्य अपने पति के प्रति बिना शर्त वफादार रहना है। यदि पति में कोई अच्छे गुण नहीं है तो भी पत्नी को उससे लिपटे रहना चाहिए। वाह। यद्यपि सद्गुणों में रहित से रहित या सुख की तलाश कहीं और या अच्छे गुणों से रहित एक पति को एक वफादार पत्नी द्वारा लगातार भगवान के रूप में पूजा की जानी चाहिए। एक वफादार पत्नी को अपने पति के साथ मृत्यु के बाद रहने की इच्छा रहती है। कभी भी ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए जिससे उसका हाथ पकड़ने वाले को अप्रसन्नता हो, चाहे वह जीवित हो या मृत हो। अपने पति के पति की मृत्यु के बाद भी महिला को पुनर्विवाह नहीं करना चाहिए और अपनी शुद्धता बनाए रखनी चाहिए, यानी कि रीमैरिज पे रीमैरिज बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। इंग्लिश में भी पढ़ना है क्या? Okay, from the foregoing discussion it can be learned that women have been depicted as beings who need to be guarded and controlled primarily by their families. The Manusmriti sees them as a uh, treacherous entities who can lead a virtuous man astray from dharma and down the path of desires. They have been portrayed as assets which it suitably controlled and can lead to pleasure and prosperity of owner, the husband. The duties prescribed by Manusmriti for women except except women to train themselves and learn to take pleasure in their position as property owned by men. In childhood, a female must be subject to her father, in youth to her husband, when he, her lord is dead to her son. A woman must never be independent, say the laws of Manu. A woman who leaves her father or husband to pursue her free will brings contempt upon herself and her family. Manusmriti prescribes that not only a woman should manage the household, but she should do it with cheerfulness. She must always be cheerful, clever in the management of her household affairs, careful in cleaning her utensils, and economically in expenditure. A woman is not only to be treated as valuable property by men, but the text goes on to the demand that she should cultivate herself to be treated as such. That is the dharma of women. Thus, the foremost duty of a married woman is to be unconditionally loyal to her husband. Even if the husband possesses no good qualities, the wife should cling to him. Though destitute of virtue, or seeking pleasure, or devoid of good qualities, a husband must be constantly worshipped as a god by a faithful wife. भगवान की तरह वाइफ को अपने पति को पूजना चाहिए, चाहे उसमें कुछ भी क्वालिटी हो या ना हो। आप।
क्या बात है यार, क्या बकवास बातें बोली हैं मनुस्मृति में। Though destitute of virtue or seeking pleasure or devoid of good qualities, a husband must be constantly worshipped as a god by a faithful wife. A faithful wife who desires to dwell after death with her husband must never do anything that might displease him who took her hand, whether he be alive or dead. Even after the death of her husband, the woman ought not to remarry and should maintain her uh, chastity. No such burden is placed upon men who lose their wives. मतलब आदमियों पे किसी प्रकार का कोई वो नहीं है। No such burden. अच्छा, the control of their women must be exercised by men of all caste. Women must be guarded against her evil inclinations. Inclinations. A woman's desire, however trifling, needs to be controlled. क्या बोला है, एक महिला की इच्छा चाहे वह कितनी भी छोटी क्यों न हो, नियंत्रित करने की आवश्यकता है। मनु इस बात पर ध्यान देते हैं कि कोई भी पुरुष बलपूर्वक महिलाओं की पूरी तरह रक्षा नहीं कर सकता। कर्तव्य उसके भोजन की तैयारी में और घर के बर्तनों की देखभाल में है। Manu is careful to note that no man can completely guard women by force. Therefore, he suggests that the best means to control women is to assign them responsibility. कौन सी responsibility? Collection and expenditure of man's wealth, keeping everything clean, in religious duties, in preparation of his food and in looking after the household utensils. क्या बोल रहे हैं वो कि अगर महिलाओं को व्यस्त रखना है तो उसको क्या दे दो, उसको कुछ, उसको रिस्पॉन्सिबिलिटीज दे दो, ड्यूटीज दे दो। कौन कौन सी ड्यूटीज? घर की देखभाल करना और <clears throat> घर में खाना वाना बनाना, बर्तनों को साफ करना, और महिला को जो है अपनी इच्छा से अपनी रक्षा करती है और वह अपनी अच्छी तरह से संरक्षित है। मनुस्मृति में निर्धारित सामाजिक व्यवस्था इसी आधार पर टिकी हुई है कि महिलाओं और उनके श्रम पर नियंत्रण रहे। महिलाओं के नियंत्रण के माध्यम से ही वर्ण सीमाओं को बनाए रखने की कोशिश की जाती है। इसके अलावा यह नियंत्रण महिला के शरीर और श्रम के को पुरुषों के विशेष आनंद और उपयोग के लिए सुरक्षित करता है। विभिन्न वर्णों में महिलाओं के नियंत्रण का यह क्रम ऐसी स्थिति पैदा करता है जहां महिला स्वयं सुरक्षा और मान्यता के रूप में पुरुष द्वारा उस पर किए गए नियंत्रण को महत्व देना सीख जाएगी। यही तो हो रहा है, यही तो हुआ है। It is not force but women who of their own accord keep a guard over themselves as well as guarded. The social order prescribed in Manu Smriti rests on the basis of control over women and their labor.
It is through control of women that Varna boundaries are sought to be maintained. In addition, this control secures the women's body and labor of for the exclusive enjoyment and use of men. This order of control of women across varnas creates the situation where the woman herself will learn to value the control exercised over her by a man as a form of protection and recognition. ये क्या बोल रहे हैं कि इस प्रकार से विमेन को धीरे धीरे वो खुद ही सीख जाएँगी और सीख ही चुकी हैं। ऑलरेडी इतने सालों से औरतों को सिखा ही दिया गया है और पेट्रियार्की को फॉलो करने वाली ज्यादातर महिलाएँ ही हैं आज के समाज में। कौन बताता है ऐसे नहीं करना है, ऐसे नहीं करना है, घर में जो है पुरुषों की बातें माननी है, बाप जो बोल रहा है वो मानो, भाई जो बोल रहा है वो मानो, पति जो बोल रहा है वो मानो, ये सारी बातें कौन सिखाता है? विमेन ही सिखाती हैं। आज के टाइम में यही वो बोल रहे हैं, manismriti में बोला गया है, पहले उनको सिखा दो, धीरे धीरे वो अपने आप ही इस चीज को करने लग जाएँगे। और सही हो रहा है, आज की सोसाइटी कर भी रही है ऐसी ये सारी चीजें। ठीक है, तो ये इसमें किसके बारे में बताया गया है कि विमेन्स को कैसे कंट्रोल रखना है। मिक्स्ड कास्ट, मिक्स्ड मिश्रित जातियों के बारे में क्या बोला गया है। हालाँकि manismriti सामाजिक व्यवस्था के रखरखाव पर बहुत जोर देती है, लेकिन ऐसा लगता है कि आदर्श व्यवस्था जहाँ प्रत्येक जाति वैवाहिक सीमाओं को बनाए रखती है और अपने निर्धारित पेशे से जुड़ी रहती है, वह ठोस रूप से मौजूद आदर्श से अधिक आदर्श है। इससे पता चलता है कि manismriti की रचना के समय अंतरजातीय विवाह होते थे। Although Manusmriti lays great stress on maintenance of social order, it seems to recognize that a perfect order where each caste maintains conjugal boundaries and sticks to its stipulated profession is more of an ideal that when con- uh, concentrately exist. It suggests that in the time of composition of Manusmriti, intercaste marriages did take place. In its attempt to establish a complete social order, the Manusmriti strives to take into account all permutatives and combinations of marital relations that could possibly take place between different varnas and tries to place the offspring out of such unions into proper social categories. एक पूर्ण सामाजिक व्यवस्था स्थापित करने के अपने प्रयासों में manismriti वैवाहिक संबंधों के सभी क्रम परिवर्तन और संयोजनों को ध्यान में रखने का प्रयास करती है जो संभवतः विभिन्न वर्णों के बीच हो सकते हैं और ऐसे संघों से उत्पन्न संतानों को उचित सामाजिक श्रेणियों में रखने का प्रयास करती है। वर्णों के पुरुषों और महिलाओं के बीच अंतर्विवाह से मिश्रित जातियों का उत्पादन होता है, जहाँ उत्पादन होता है कहाँ गया, जहाँ जिन्हें मिश्रित जाति कहा जाता है, यानी कि जो इंटरकास्ट मैरिज होंगी ना उसको मिश्रित, मिक्स्ड कास्ट बोलते हैं। मनुस्मृति न केवल एक परिभाषित, यह परिभाषित करती है कि कौन सी जातियां विभिन्न वर्णों के संघ से उत्पन्न हुई हैं, बल्कि ऐसी जातियों के व्यक्तिगत गुणों, उन्हें कौन से व्यवहार करने चाहिए और उन पर कौन से सामाजिक प्रतिबंध लगाए जाने चाहिए, यह भी तय करती है। अनुलोम विवाह में उच्च जाति के पुरुष और निम्न जाति की महिला के बीच संतान हालांकि पिता की जाति से जुड़ जाती है, फिर भी उसे आधार जन्म माना जाता है। मनुस्मृति निम्न जाति के पुरुष और उच्च जाति की स्त्री के प्रति प्रतिलोम विवाह से संतान उत्पन्न करने को और अधिक आधार मानती है। मिश्रित जातियों का विस्तृत वर्णन मनुस्मृति के लेखकों द्वारा उस समय मौजूद लोगों की विभिन्न श्रेणियों को वर्ण क्रम के पदानुक्रम में रखने, उनके व्यवसाय और सामाजिक स्थिति को परिभाषित करने का एक प्रयास प्रतीत होता है। In its attempt to establish a complete social order, the Manusmriti strives to take into account all. Uh, अच्छा ये तो पढ़ लिया था हमने। Okay. Inter intermarriage between men and women of varnas leads to production of what we can refer to as a mixed caste. The Manusmriti not only defines what which caste are produced out of unions across varnas, but also fixes the personal qualities of such caste, the occupations they ought to occupy and the social restrictions they should be placed upon them. यानी कि इस प्रकार की जो कास्ट उत्पन्न होंगी उसमें उनके क्या-क्या गुण होंगे उन सब के बारे में भी बताया गया है। इन एल्म अनुलमो anuloma anuloma marriages between a higher caste man and a lower caste, anuloma विवाह बोलते हैं इसको, जहाँ पे एक लोअर कास्ट का आदमी हायर कास्ट, हायर कास्ट का आदमी लोअर कास्ट की विमेन से शादी करेगा। तो the progeny, progeny although associated with the father's caste, यानी कि उससे जो बच्चा होगा वो फादर की कास्ट का माना जाएगा। फिर are still considered base born apsada. The Manusmriti considers progeny out of uh, pratiloma marriage between lower caste men and higher caste women as even more base. The detailed description of mixed castes seems to be an attempt by writers of Manusmriti to place various categories of people who may have existed at the time in the hierarchies of Varna of order, defining their occupation and social position. ठीक है, I hope समझ में आ गया होगा। अब हम इसकी क्रिटिसिज्म पढ़ लेते हैं। मनुस्मृति को सबसे ज्यादा क्रिटिसाइज करने किया जाने वाला टेक्स्ट है मनुस्मृति, और किया भी जाना चाहिए, इतनी बकवास लिखी हुई है इसमें बातें। Criticism. Manusmriti is a text which attempts to weave the diverse peoples of Indian subcontinent of its time into one social whole by describing the obligations and duties of each and how they were to relate each other.
manismriti एक ऐसा पाठ है जो अपने समय में भारतीय उपमहाद्वीप के विविध लोगों को एक सामाजिक समग्रता में बांधने का प्रयास करता है। यानी कि भारतीय महाद्वीप, उपमहाद्वीप में रहने वाले लोगों का कि सामाजिक व्यवस्था कैसी होनी चाहिए, सामाजिक स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए, इसके बारे में बात करता है। प्रत्येक के दायित्वों और कर्तव्यों का वर्णन करता है कि किसको क्या उसका, उसको कर्तव्य है, क्या उसके दायित्व हैं, क्या उसको काम करने चाहिए, उन्हें एक दूसरे से कैसे संबंधित होना चाहिए, इसका उसमें manismriti में वर्णन किया गया है। यह एक विविध सामाजिक क्षेत्र में सामाजिक व्यवस्था बनाने का एक प्रयास था। हालाँकि यह अपर्याप्त होगा कि हम इस प्राचीन पाठ के मूल्यांकन को इस धर्मार्थ दृष्टिकोण के साथ समाप्त करते हैं जो इसे एक विविध वास्तविकता को एकजुट करने के प्रयास के रूप में देखता है। यानी कि क्या बोल रहे हैं वो, it was an attempt to create social order in a diverse social field. It will, however, be inadequate if we conclude our assessment of this ancient text with his this charitable view with sees it as an attempt of attempt to unify a diverse reality. The text needs to be placed in its historical context. यानी कि हमें जो manismriti को अगर पढ़ना चाहिए तो हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में पढ़ना चाहिए कि उस टाइम का वातावरण ही ऐसा था। आज के टाइम में अगर ये बातें बोली जाएँगी तो गालियाँ ही पड़ेंगी। आज के टाइम में कोई नहीं मानने वाला है। आज के टाइम में हम क्या है, ह्यूमन बींग्स को as a human being treat करते हैं, उनकी कास्ट, उनके काम और इन सब चीजों से ऊपर उठ के बात करते हैं। आज के टाइम में हम जेंडर इक्वालिटी की बात करते हैं, ठीक है। इसीलिए तो अंबेडकर ने बोला था, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने बोला था कि manismriti को आग लगा देनी चाहिए। क्यों? क्योंकि हिंदुओं का जो जो सोसाइटी है वो डिवाइड ही इसी के आधार पे की गई है, कास्ट के आधार पर, और विमेन्स का, की कोई, के लिए कोई रिस्पेक्ट ही नहीं है। आज भी जो है हमारी सोसाइटी में 80% लोग इन सारी चीजों को फॉलो करते हैं, लेकिन जो 20% लोग जो है इन चीजों को फॉलो नहीं करते हैं। उनको अगर ऐसी, अगर बोला जाएगा कि हम जो है फिर से यही चीजें अपने समाज में लाना चाहेंगे तो कोई फॉलो करेगा इसको? कोई नहीं फॉलो करेगा। आजकल इतनी ज्यादा इंटरकास्ट मैरिज हो रही हैं, ठीक है, आजकल इतना ज्यादा जो है लव मैरिज हो रही हैं, विमेन्स जो है, लड़कियाँ भी जो काम कर रही हैं, लड़के भी काम कर रहे हैं, इक्वालिटी होगी, टाइम की डिमांड है, सबको काम करना ही पड़ता है, महँगाई इतनी है। प्रैक्टिकल चीजें इस प्रकार की हो गई है ना कि manismriti की जो जो बातें बोली गई हैं उनको मान, माना ही नहीं जा सकता है, ठीक है।
The text needs to be placed in its historical context, यानी कि जो बातें लिखी गई है ना उस टाइम में, जो इतिहास में जो जिस प्रकार का जो सिचुएशन थी, जो कॉन्टेक्स्ट था, उसके आधार पर लिखी गई है। Manusmriti thus is not a simple commentary on religion, politics, ideas of justice, administration and society. It is in fact a text produced by Brahmins to consolidate their social and political position and to place themselves at a very top of a graded society. तो जो मनुस्मृति है वो इस प्रकार जो मनुस्मृति है वो धर्म, राजनीति, न्याय के विचारों, प्रशासन और समाज पर एक साधारण टिप्पणी नहीं है, बल्कि वास्तव में यह ब्राह्मणों द्वारा अपनी सामाजिक और राजनीतिक स्थिति को मजबूत करने के लिए, खुद को एक वर्गीकृत समाज के शीर्ष पर रखने के लिए ही इसको लिखा गया था। सीधा सीधा ब्राह्मणों ने अपनी पोजीशंस जो है स्ट्रोंग करने के लिए उस टाइम के ब्राह्मणों ने जिन्होंने मनुस्मृति लिखी, ठीक है। आज के टाइम में सारी कास्ट इक्वल हैं। आज के टाइम में जो हमारे देश का जो जो व्यवस्था है वो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से है, और कॉन्स्टिट्यूशन में जो है जो नीचे की कास्ट थी उनको इतने सालों तक दबाया गया था, उनको अधिकार नहीं दिए गए थे, इसीलिए उनको रिजर्वेशन दिया गया है। इसको एफर्मेटिव एक्शन बोलते हैं, ठीक है। तो इसीलिए उनको इतने सालों से उन पर अत्याचार होता आ रहा था, इसीलिए रिजर्वेशन दिया गया और बहुत सारी चीजों में विमेन्स को भी रिजर्वेशन दिया गया है, क्योंकि हमारा समाज जो है इस प्रकार की व्यवस्था पर आधारित था, ठीक है। मनुस्मृति में प्रतिपादित सदाचार, धर्म, न्याय, कानून और नैतिकता के सभी विचार एक सामाजिक व्यवस्था के रखरखाव की दिशा में है, जो तीन उच्च वर्णों ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य के हाथों में राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक शक्ति सुरक्षित करते हैं। यानी कि तीनों तीन वर्णों को ही सारे अधिकार दिए गए हैं, चौथा वाले को तो शूद्रों और महिलाओं को तो खाली बेचारों को तो सेवक माना गया है, उन्हें क्या माना गया है, शूद्रों और महिलाओं से श्रम और सेवा लेना ही उनका काम है। इस सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने का साधन डंडा है, यानी कि दंड से, पनिशमेंट से ही उनको, अगर वो अपने काम को फॉलो नहीं करेंगे तो दंड दे दो उनको, मारो उनको, पिटाई करो। जो पाठ में राजनीतिक शक्ति से जुड़े महत्व को बताता है। शासन के लिए एक मैनुअल होने के अलावा मनुस्मृति एक वैचारिक पाठ भी है, क्योंकि यह दैवीय स्रोत का दावा करके स्वयं को मान्य करने का प्रयास करता है, ठीक है। अब मनुस्मृति क्या करता है, ये तो भगवान का लिखा हुआ है, भगवान ने इसको लिखा है, इन ये सारी चीजें तो फॉलो करनी ही पड़ेंगी, ठीक है। The instrument for maintaining this social order in Danda, which explains the significance attached to political power in the text. In addition to be being a manual for rule, the Manusmriti is also the an ideological text because it seeks to self-validate itself by claiming divine source. ठीक है, खुद को ही वेरीफाई वैलिडेट करना चाहता है कि भगवान ने लिखा हुआ है, इसकी बातें तो माननी ही पड़ेंगी जो मनुस्मृति में लिखी हैं। By virtue of being recognized as a religious text within the Hindu tradition, it ex- exerts great power.
Over how people think and what they believe. It is for this reason that after hundreds of years it continues to be relevant because the hierarchy advocated by Manusmriti still affiliated India in India. Hindu परंपरा के भीतर एक धार्मिक पाठ के रूप में मान्यता प्राप्त होने के कारण यह लोगों के सोचने और उस पर विश्वास, लोग ऐसा सोचते हैं और उस पर विश्वास करते हैं, इस पर बहुत अधिक प्रभाव डालता है कि आज की सोसाइटी में इस प्रकार के विचार क्यों हैं। यही कारण है कि सैकड़ों वर्षों के बाद भी यह प्रासंगिक बना हुआ है कि मनुस्मृति द्वारा जो पदानुक्रम, जो कास्ट व्यवस्था है, वो आज भी इंडिया में प्रचलित है। 25 दिसंबर 1927 को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने प्राचीन ग्रंथ को जलाने का नेतृत्व किया। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, अंबेडकर ने बोला था मनुस्मृति में आग लगा देनी चाहिए, बहुत ही बकवास ग्रंथ है जो लिखा गया है, बहुत ही डिस्क्रिमिनेटरी है, बहुत ही खराब लिखा गया है। महान महाडय सत्याग्रह में अपने ऐतिहासिक भाषण में उन्होंने कहा, ऐसा नहीं है कि मनुस्मृति में के सभी भाग निंदनीय हैं, कि इसमें अच्छे सिद्धांत नहीं है और मनु स्वयं समाजशास्त्री नहीं थे और केवल मूर्ख थे। हमने इसका अलाव जलाया क्योंकि हम इसे अन्य अन्याय के प्रतीक के रूप में देखते हैं जिसके तहत हम सदियों से कुचले गए हैं। मनु की शिक्षाओं के कारण हम घृणित गरीबी के नीचे दब गए थे। वंशानुक्रम हिंदू पुजारी के अभियोग में आरोप असंख्य और भयावह हैं। वह सभ्यता के पहिए का रोड़ा है। मनुष्य जन्म लेता है, एक परिवार का पिता बनता है और फिर परिवार फिर समय के साथ मर जाता है। पूरे समय पुजारी एक दुष्ट प्रतिभा की तरह उस पर छाया रहता है। क्या बोल रहे हैं वो? On December twenty fifth in 1925, Doctor B R Ambedkar led the burning of the ancient text. In his historical speech as Mahad Satyagraha, he said, It is not that all the parts of Manusmriti are condemnable, that it does it does not contain good principles, that Manu himself was not a sociologist, sociologist and was a mere fool. We made a bonfire of it because we view it as a symbol of injustice under which we have been crushed across the centuries. Because of Manu teachings, we have been ground down under dispensable poverty. The counts in the inducement of the hereditary Hindu priest are numerous and appalling. He is a clog on the wheel of civilization. Man is born because becomes the father of a family and then in the time dies. All along the priest shadows him like a evil genius. मतलब वो बोल रहे हैं कि भाई साहब म-, म-।
सारा का सारा जो है प्रिविलेजेस, सारा का सारा कंट्रोल ब्राह्मणों के हाथ में दे दिया। सारे रिचुअल्स जन्म लेने से लेकर के मृत्यु तक ब्राह्मण करते हैं, ठीक है। ये इसीलिए भीमराव अंबेडकर ने manismriti को बहुत क्रिटिसाइज किया है और बी आर अंबेडकर जो हैं manismriti के सबसे बड़े आलोचक माने जाते हैं। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर कुछ भी समझ में नहीं आया है तो कमेंट करके पूछ सकते हो। और बाकी की जो वीडियो है आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। हमारे पे जो चैनल है, चैनल के में प्लेलिस्ट बनी हुई है अलग-अलग पेपर्स की, तो ancient and medieval Indian political thought की भी प्लेलिस्ट बनी हुई है। बाकी की सारी वीडियो उस प्लेलिस्ट में है, वहां पे जाकर के आप लोग देख सकते हो।